ssc chsl gk gs preparation में आज हम लोग बात करने वाले हैं world geography से रिलेटेड जो pyq है, आपकी विश्व भूगोल से जुड़ी हुई जो भी प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस जो ssc chsl 2021-22 वाला में जो पूछा गया है, हम लोग वो क्वेश्चंस को, उन एमसीक्यूज को देख लेंगे। स्टार्ट करते हैं। पहला question, which water body cover an area of 1 crore 55 lakh 58,000 kilometer square and make up only 4.3% of the global ocean? आपको बताना है कि वर्ल्ड की, दुनिया की कौन सी ऐसी महासागर है जो कि कितना ये इतना एरिया कवर करती है, अब पूरे ग्लोबल का, पूरे पूरे दुनिया में जितना भी ओशन है उसका जस्ट 4.3% वो है। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा यहां पे आंसर कि आर्कटिक ओशन। आर्कटिक ओशन आपको पता है कि आर्कटिक ओशन को आप देखोगे तो मैप में देख लेते हैं ये आर्कटिक ओशन है कहां। तो ये जैसे आप मैप में देख रहे हो, मैप में जैसे आप बाकी ओशन को मैं थोड़ा मार्क कर दूं, ये हमारा एशिया है, ठीक है, ये एशिया है, ये हमारा भारत है, इंडिया है। यहां पे ये जो देख रहे हो ये पैसिफिक ओशन है, ये वाला पोर्शन पैसिफिक ओशन है। ये जो देख रहे हो ना ये भी पैसिफिक ओशन है, प्रशांत महासागर। बीच में ये वाला जो पोर्शन देख रहे हो ये वाला है अटलांटिक महासागर, अटलांटिक ओशन। यहां पे ये जो देख रहे हो ये है इंडियन ओशन, ये इंडियन ओशन है। आर्कटिक ओशन कहां मिलेगा? तो इन सब एरियाज में, इन सब एरियाज में ये सब जो देख रहे हो ना ये सब आर्कटिक ओशन का पार्ट है, देख रहे हो। और आपको अंटार्कटिक सदर्न ओशन जो है वो कहां पे मिलेगा? देखो ये तो अंटार्कटिक हो गया, सदर्न ओशन आपको यहां पे मिलेगा, ठीक है, सदर्न ओशन आपको यहां मिलेगा। तो ओशन का लोकेशन थोड़ा सा याद रखो मैप में। तो ये जो आर्कटिक ओशन का बात है ना, ये जस्ट पूरी दुनिया का जितना भी ओशन है उसका जस्ट 4.3% है, 4.3% है। बाकी को अगर मैं मार्क करूं तो थोड़ा मैं आ, बाकी को मार्क करता हूं, एक सेकंड मैं कलर चेंज कर लूं पेन का। हाँ, तो बाकी को मार्क करूं अगर पैसिफिक ओशन को अगर मार्क करें तो ये लगभग 46.6% है। ये भी पैसिफिक ओशन है, याद रखना है। और ये सब जो देख रहे हो ना ये भी पैसिफिक ओशन है। तो पूरे ओशन का, पूरे वर्ल्ड में जितना भी ओशन है उसका 46.6% जो है ये पैसिफिक ओशन है, प्रशांत महासागर है। भारतीय महासागर इंडियन ओशन जो है वो जो यहां पे जो देख रहे हो ये कितना है, 19.5%, 19.5% है, ठीक है। उसके अलावा अटलांटिक की बात करें तो ये 23.5% के आसपास में है। और यहां पे जो सदर्न ओशन, जो दक्षिणी महासागर, ये वाला जो एरिया देख रहे हो यहां ये कितना है, तो ये 6.1% है। परसेंटेज पूछा गया है एग्जाम में, ssc chsl के पिछले एग्जाम्स में परसेंटेज पूछा गया है, तो इसीलिए मैंने ये मार्क कर रहा हूं, याद रखना है आपको। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन में। Which of the following planet has the most number of moon? तो इनमें से कौन सा प्लेनेट के जो मून जो होती है, जो चंद्रमा, जैसे हमारा तो एक मून है, मंगल ग्रह का देखोगे तो दो मून है, जो मार्स जो प्लेनेट है उसके दो मून है, कौन कौन से, फोबोस और डीमोस। तो वैसे आपको बताना है इनमें से कौन सा प्लेनेट है जिसका सबसे ज्यादा मून है। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा आपकी सैटर्न, जो शनि, सैटर्न के आपको 83 मून्स मिलेंगे, याद रखना। अच्छा, अगर आप पुरानी बुक पढ़ रहे हो ना तो वहां पे हो सकता है जुपिटर का ज्यादा लिखा हो, जुपिटर का 79 होता है, याद रखना।
अभी नया कुछ डिस्कवर हो गया है तो उसके हिसाब से सैटर्न का 83 होता है एंड जुपिटर का 79। यूरेनस नेपच्यून के आपको 27 एंड 14 करके मिलेंगे, ठीक है, तो 27 एंड 14 करके मिलेंगे, ठीक है। इसके अलावा मार्स जो मंगल ग्रह जो है इसका दो है, अर्थ का तो कितना है, एक है, है ना। और इसके अलावा अगर बात करें मर्क्यूरी जिसको बुध ग्रह बोलते हैं और वेनस, मर्क्यूरी एंड वेनस का कोई भी उपग्रह नहीं है, कोई भी मून नहीं है, याद रखना है आपको। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, which of the following is the longest river of Nepal? तो नेपाल की सबसे लंबी नदी कौन सी है? तो देखो ये सभी रिवर जो देख रहे हो ना, ये नेपाल से होके फ्लो होती है, नेपाल से होके बहती है। सबसे लंबी जो नदी है, लॉन्गेस्ट रिवर नेपाल की, वो है करनाली, जिसे इंडिया में हम लोग क्या बोलते हैं, घाघरा नदी, है ना, घाघरा नदी हम लोग बोलते हैं ना इंडिया में। तो वो जो घाघरा नदी आकर के कहाँ मिल जाती है, गंगा नदी में मिल जाती है। तो ये जो घाघरा नदी जो है ये नेपाल की सबसे लंबी नदी है, नेपाल में इसको करनाली बोलते हैं। इसी तरीके से नारायणी जो नदी है ये भी नेपाल से बहती हुई गंगा में मिलती है। नारायणी नदी को इंडिया में बोलते हैं गंडक, क्या बोलते हैं, गंडक रिवर। कोसी रिवर ये भी नेपाल से फ्लो होती हुई आती है, गंगा में आकर के मिलती है कोसी रिवर। कोसी रिवर को सौरो ऑफ बिहार बोलते हैं, बिहार का शोक, क्योंकि बहुत ज्यादा फ्लड आता है इसमें, बहुत ज्यादा बाढ़ आती है। और सेती रिवर छोटी सी रिवर है जो कि घाघरा में जो है मिलती है, ठीक है, तो छोटी सी रिवर है सेती। नाउ अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। तो देखो आपको ये क्वेश्चन से आपको एक आइडिया होना चाहिए कि ssc chsl exam में आपको इंडिया के बारे में तो जानना ही है, लेकिन इंडिया के जो पड़ोसी कंट्री है उनमें से कौन से कंट्री की कौन सी पहाड़ है, कौन सा माउंटेन है, कौन सा रिवर है, नदी है, उसके बारे में भी थोड़ा बहुत आइडिया आपको होना पड़ेगा, क्योंकि पूछा जा रहा है क्वेश्चन एसएससी में। नेक्स्ट देख लो, what was the magnitude of Indian Ocean tsunami 2004। आपको पता होगा कि 2004 में जो आपकी हिंद महासागर जो है, जो इंडियन ओशन है, यहाँ पे एक सुनामी आया था, बहुत लोगों की डेथ हुई थी। वो आया था कब, 26 दिसंबर, याद रखना, डेट भी पूछा गया एग्जाम में, ठीक है, पिछले ssc chsl exam में डेट भी पूछा जा चुका है। तो 26 दिसंबर को आया था ये, और वो क्यों आया था, एक सुनामी जो आया था ये, ये सुनामी आने का कारण था एक अर्थक्वेक, एक अर्थक्वेक, भूकंप। वो भूकंप का माप आप देखो 9.8, बहुत ही मेजर स्केल का जो है, जो सुनामी जो आया था उसका मान कितना था, तो उसका मान था, मैग्नीट्यूड उसका कितना था, तो 9.1, 9.1, ठीक है। ये कहां से स्टार्ट हुआ था, इंडोनेशिया के वहां से स्टार्ट हुआ था, और हमारे इंडोनेशिया आसपास के जो कंट्रीज है, इंडिया की अंडमान निकोबार आइलैंड, इंडिया का केरला, और जो सदर्न जो और हमारे जो लाइक तमिलनाडु जैसे स्टेट्स है वो सब इफेक्ट हुए थे, ठीक है। नेक्स्ट श्रीलंका इफेक्ट हुआ था। नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन में देख लेते हैं, which of the following is the major species of moist deciduous forest. Deciduous forest, deciduous forest का मतलब ये वैसा फॉरेस्ट होता है जिसमें के प्लांट क्या करते हैं, एक टाइम में ठंड आने से पहले, विंटर आने से पहले ये अपने पत्ते को गिरा देते हैं, अपने लीफ को लूज कर देते हैं, ठीक है। अब फिर से स्प्रिंग टाइम में, बसंत ऋतु में फिर से नए नए पत्ते आ जाते हैं, वैसे को डिसीडियस फॉरेस्ट बोलते हैं। तो डिसीडियस में भी एक होता है ड्राई डिसीडियस, एक होता है मॉइस्ट डिसीडियस, है ना।
तो पर्णपाती जो वन जो है, एक होता है नम वाला, एक होता है ड्राई वाला। तो इसमें से जो सैंडलवुड जो है ये आपकी ड्राई वाले, मॉइस्ट वाले कैटेगरी में आती है। तो सैंडलवुड आपको ट्री आपको मॉइस्ट डिसीडियस फॉरेस्ट में देखने को मिलेगा। सैंडलवुड मतलब चंदन। हमारे कंट्री में आप देखोगे साउथ में, कर्नाटका वगैरह में काफी ज्यादा आपको सैंडलवुड जो है वो देखने को मिलेगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, आईसी 1101 क्या है? तो ये क्या है? तो ये है एक गैलेक्सी। ये क्या है? एक गैलेक्सी। अब गैलेक्सी क्या होता है? तो आपको पता होगा बहुत सारे स्टार्स है, उसके प्लैनेट्स है, बहुत सारे एस्टेरॉइड्स वगैरह का जो ग्रुप है, जो समूह जो है, उसको गैलेक्सी बोलते हैं। ठीक है, उसको गैलेक्सी बोलते हैं। बाकी जो दूसरे वर्ड्स हैं उनको भी देख लेते हैं। देखो कोई भी स्टार, हमारा सन भी तो एक स्टार है, तारा है ना, कोई भी स्टार धीरे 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 ना वो भी मर जाता है, वो भी डाई होता है। ठीक है, और जब एक डाइंग स्टार, मरता हुआ तारा जब ब्लास्ट करता है तो बहुत ही बड़े लेवल का एक ब्लास्ट होता है, उस ब्लास्ट को बोलते हैं सुपरनोवा। याद रखना है, सुपरनोवा क्या है? जब एक डाइंग स्टार, मरता हुआ स्टार जो है वो क्या करता है, वो जब ब्लास्ट होता है तो उसको सुपरनोवा बोलते हैं। सैटेलाइट मतलब तो पता है आपको, सैटेलाइट मतलब जो है उपग्रह जो है, जैसे चंद्रमा हमारी क्या है, चाँद जो है हमारी एक सैटेलाइट मून है। ठीक है, इसके अलावा काफी सारा सैटेलाइट हम लोग भेजते भी है खुद से बना करके। नाउ एस्टेरॉयड क्या होता है ये समझो। तो देखो मैं अगर ड्रॉ करूं, सबसे पहले तो सन है, सन के बाद में प्लैनेट्स को अगर आप देखोगे तो सबसे पहले मर्क्यूरी, फिर वेनस, फिर अर्थ, फिर मार्स, उसके बाद में आपको मिलेगा जुपिटर, सैटर्न, यूरेनस, नेपच्यून। तो मार्स और जुपिटर ये दोनों के बीच में ना एक तरह का बहुत सारे छोटे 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 जो है ना बड़े चट्टान, रॉक्स, जो चट्टान जो होते हैं, रॉक हो सकते हैं एक बिल्डिंग के साइज का या एक सिटी के साइज का, छोटे से शहर के साइज का। तो बहुत सारे छोटे छोटे चट्टान जो है वो सन के चारों ओर ऐसे करके घूम रहे हैं। ये लोग भी सन के चारों ओर इस तरह से ऐसे करके घूम रहे हैं। कहां पे? मार्स, मार्स मतलब मंगल, तो मंगल ग्रह और जुपिटर मतलब शनि। तो मार्स एंड जुपिटर के बीच में ये जो छोटे छोटे जो स्टोन्स, रॉक्स जो है जो घूम रहे हैं सन के चारों ओर, इनको बोलते हैं एस्टेरॉयड। इनको क्या बोलते हैं? एस्टेरॉयड। ये एग्जाम पूछा गया है ssc chsl exam में पहले कि बताओ एस्टेरॉयड आपको कहां मिलेगा, तो जनरली मार्स और जुपिटर के बीच में मिलेगा। ठीक है, बहुत सारे हैं। नेक्स्ट, रेन इज लिक्विड। तो रेन क्या है? रेन लिक्विड तो है लेकिन क्या है? तो वो एक प्रिसिपिटेशन है। क्या है? प्रिसिपिटेशन। बारिश जो है एक तरह का अवक्षेपण है। अब ये मतलब क्या होता है समझो। अब बाकी जो दूसरे ऑप्शन है ये भी मतलब क्या है समझो। देखो होता क्या है कि जब मान लो कोई झील है, लेक है, उस झील में क्या हो रहा है कि काफी सारा धूप आ रहा है, सनलाइट आ रहा है, काफी सारा सनलाइट, ठीक है। तो क्या होगा, यहाँ का जो वाटर जो है ये क्या होगा, ये धीरे धीरे भाप बन के भेपर बन जाएगा, है ना, भेपर बन जाएगा। कैसे भेपर बन जाएगा? वाष्प बन जाएगा ना। क्यों बन जाएगा? क्योंकि सन की धूप आ रही है, सनलाइट की वजह से। और इस प्रोसेस को क्या बोलते हैं? इवापोरेशन। क्या बोलते हैं? इवापोरेशन। अब ये जो भाप, ये जो भेपर जो है, ये धीरे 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 ऊपर जाएगा तो ऊपर जाकर ठंडा होगा।
ठंडा होकर क्या बनाएगा? क्लाउड, बादल बनाएंगे ये, है ना, तो क्लाउड बनाएंगे। और ये जो क्लाउड जो है इससे क्या होगा, फिर फाइनली रेन होगा, है ना। उस क्लाउड से हो सकता है कि रेन हो, बारिश हो। यानी कि ये बारिश जो हो रहा है ना, तो ये बारिश ऊपर से वाटर जो है बेसिकली बारिश में होता क्या है कि वाटर जो है ऊपर से गिर रहा है नीचे की तरफ, यही तो हो रहा है ना। तो अगर मान लो वाटर ऊपर से नीचे की तरफ गिर रहा है तो उसको प्रिसिपिटेशन बोलेंगे। वो एक खास तरीके का प्रिसिपिटेशन है जिसको रेन बोलेंगे। प्रिसिपिटेशन में अगर स्नोफॉल हो रही है, अगर ऊपर से बर्फ गिर रही है उसको भी प्रिसिपिटेशन बोलेंगे। ऊपर से अगर स्नो गिर रही है, हिमपात हो रहा है, जैसे अभी विंटर का टाइम है, शिमला मनाली में बर्फ गिर रही होगी अभी, तो उसको भी प्रिसिपिटेशन बोलेंगे। मतलब वाटर जो पानी जो है किसी भी रूप में, किसी भी फॉर्म में, अगर वो वाटर के फॉर्म में या आइस के फॉर्म में या स्नो के फॉर्म में, हिमपात के रूप में, बर्फ के रूप में अगर ऊपर से नीचे की ओर गिर रही है तो उसको प्रिसिपिटेशन बोलते हैं। तो रेन, बारिश भी एक तरह का प्रिसिपिटेशन है। बाकी दूसरा ऑप्शन को देख लो, कंडेंसेशन। कंडेंसेशन क्या होता है थोड़ा समझ लेते हैं। देखो आप देखो, आप पानी गर्म करो, है ना, पानी को आप गर्म करो तो पानी में से क्या निकलता है, काफी सारा भाप निकलता है, वाष्प निकलता है, है ना, वाष्प निकलता है। अब इस वाष्प जब निकल रही ना, ऊपर में आप अपना हाथ दो, ऊपर में आप अपना हाथ दो तो आपका हाथ क्या हो जाएगा, भींग जाएगा ना, वाष्प जैसे लगेगा तो आपका हाथ भींग जाएगा। तो वहां पे क्या हुआ, जो भाप जो है, जो भेपर जो है, वो भेपर क्या हुआ, वो भेपर बदल गया वाटर में। मतलब वाटर जो पहले भेपर था वो भेपर स्टेट से, वो बेसिकली भेपर क्या बन गया, वाटर बन गया। गैस स्टेज से कौन से स्टेज में आ गया, लिक्विड स्टेज में। तो इसको बोलते हैं कंडेंसेशन। क्या बोलते हैं, कंडेंसेशन। डिकेंटेशन क्या होता है, आप अगर पानी में ऑयल मिला दो, आप पानी लो, पानी में ऑयल मिला दो, तो क्या वो ऑयल पानी आपस में मिल जाएगा, ऑयल एंड वाटर मिल जाएगी आपस में? Answer is no. Water जो है आप मिलाओगे तो वाटर मान लो यहां तक वाटर रहेगा और यहां पे मान लो ऑयल रहेगा, है ना। तो ये वाटर एंड ऑयल को अलग कैसे करे, तो आप आ, अलग करने के लिए एक प्रोसेस जो है, जिस प्रोसेस को बोलते हैं डिकेंटेशन। क्या बोलते हैं, डिकेंटेशन। और सेडिमेंटेशन क्या है ये भी समझ लेते हैं हम लोग। तो देखो मान लो आप एक ग्लास पानी लेते हो, आप एक ग्लास पानी आपने किसी से मांगा, लेकिन आपने क्या ऑब्जर्व किया कि वो पानी में कुछ छोटे छोटे कुछ कुछ गंदगी है जो कि वो फ्लोट कर रही है, पानी में है, है ना, पानी में कुछ इंप्योरिटीज है। तो आप क्या करो, वो वन ग्लास वाटर को आप साइड में टेबल में रख दो आधे घंटे के लिए, तीस मिनट के लिए आप साइड में रख दिए, तो होगा क्या, जो भी इंप्योरिटी जो तैर रही थी ना उसमें, वो धीरे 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 नीचे बैठ जाएगी, नीचे सेटल डाउन हो जाएगी, और आप ऊपर से आप अच्छा वाला पानी चाहो तो निकाल सकते हो, ले सकते हो। तो ये जो ऊपर से नीचे की ओर जो इंप्योरिटीज, जो गंदगी जो बैठ गई, इसको बोलते हैं सेडिमेंटेशन, इसी को बोलते हैं सेडिमेंटेशन। ठीक है, अगला क्वेश्चन देख लेते हैं एसएससी के लिए। और डैश, अब देखो ये क्वेश्चन पढ़ के आपको लगे कि पता नहीं क्या पूछ लिया, लेकिन बहुत आसान क्वेश्चन है। आप देखो क्या है, और dash is a hydraulic structure of impervious material built across a river to create a upstream on its upstream side for impounding water for various purpose. सुन के तो लग रहा है पता नहीं क्या पूछ लिया, लेकिन है क्या कि अगर एक रिवर लो, और एक रिवर के, रिवर को आर पार करते हुए कुछ बनाओ, यहाँ पे ऐसे करके कुछ बना दो, जो कि क्या करेगा, जिसके पीछे काफी सारा पानी जमा हो जाएगा, वाटर जमा हो जाएगा, एक झील जैसा, लेक जैसा बन जाएगा। और ये पानी को आप चाहो तो मछली पालने के लिए यूज कर सकते हो, फिशरी के लिए यूज कर सकते हो, आप नेविगेशन के लिए, आप उसको ड्रिंकिंग पर्पस के लिए यूज कर सकते हो। और ये वाटर क्यों जमा हो रहा है? बिकॉज आपने नदी के ऊपर कुछ ऐसा बना दिया, नदी ऐसा थी उससे कुछ बना दिया, तो क्या बोलते हैं उसको? उसको बोलते हैं डैम। डैम बनाते हैं ना, डैम बना के नदी का पानी रोकते हैं, बिजली बनाते हैं, इलेक्ट्रिसिटी बनाते हैं, है ना। तो आंसर बहुत ही आसान सा था, डैम। ठीक है, तो नेक्स्ट देख लो। अच्छा, आपको पता है इंडिया की सबसे हाईएस्ट डैम कौन सी है? अगर पता है तो कमेंट करके आप बताओ। देखो जो भी क्वेश्चन अभी हम लोग देख रहे हैं ना, ये आपके world geography से रिलेटेड, ssc chsl world geography से रिलेटेड क्वेश्चन से pyq है, ठीक है। तो अगर आप ssc chsl 2022, 2023 या फिर ssc chsl 2024 के लिए प्रिपेयर कर रहे हो तो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है ये pyq। देखो आगे, Which of the following factor is not responsible for soil formation? मिट्टी बनने के लिए इनमें से कौन सा फैक्टर रिस्पॉन्सिबल नहीं है? तो पहले तो टोपोग्राफी। टोपोग्राफी मतलब क्या होता है? आप देखो, आप इंडिया में आप बाहर निकलो, इंडिया में आप निकलो इधर उधर, तो क्या आपको हर जगह लैंड प्लेन मिलेगा? नहीं, कहीं आपको पहाड़ मिलेगी, कहीं आपको पठार मिलेगी, है ना, कहीं आपको माउंटेन मिलेंगे, कहीं प्लेट्यू मिलेंगे, कहीं पे आपको ओशन मिलेंगे, कहीं गड्ढे मिलेंगे, कहीं पे प्लेन एरिया मिलेगी। मतलब क्या है कि अलग-अलग जगह पे लैंड जो है वो अलग-अलग तरीके का मिलेगा आपको, कहीं डिजर्ट मिलेगा, तो इसको टोपोग्राफी बोलते हैं। मतलब अलग-अलग जगह पे लैंड अलग-अलग तरह का। तो टोपोग्राफी के कारण सॉइल फॉर्मेशन बिल्कुल इफेक्ट होता है, ठीक है। और दूसरा ऑप्शन देख लो, पेरेंट मटेरियल। देखो सॉइल में बेसिकली होती क्या है, आप मिट्टी आप जमीन से उठाओ तो मिट्टी में क्या होगा, आपको उसमें न्यूट्रिएंट्स मिलेंगे, आपको उसमें सिलिकॉन मिलेगा, आपको उसमें आयरन मिलेगा, आपको उसमें कैल्शियम मिलेगा। तो जो मटेरियल से सॉइल बना हो तो वो मटेरियल जो है वो सॉइल का फॉर्मेशन को इफेक्ट तो करता है, ठीक है। मतलब ये भी नहीं होगा आंसर, आपको बताना है कौन नहीं है। बायोटिक एजेंट, देखो बायोटिक एजेंट जो है वो भी सॉइल फॉर्मेशन में हेल्प करते हैं। कैसे हेल्प करते हैं समझाता हूं मैं। एग्जांपल ले, मान लो एक ट्री है, ट्री के पत्ते गिर रहे हैं, अब फॉरेस्ट एरिया है, काफी सारे ट्री है, ट्री के पत्ते जमीन पे गिर रहे हैं, ट्री के पत्ते अगर जमीन पे गिर रहे हैं तो एक टाइम में वो पत्ते क्या होंगे, सड़ जाएंगे, गल जाएंगे, डिकम्पोज हो जाएंगे, अब वो सॉइल में मिल जाएंगे। तो वो सॉइल का जो प्रॉपर्टी जो है सॉइल फॉर्मेशन में वहां पे तो इफेक्ट डाल रहे हैं। जैसे पीट सॉइल, आप लोगों ने जरूर नाम सुना होगा, पीट सॉइल, पीट। तो जो पीट सॉइल जो होता है, ये पीटी सॉइल जो होता है, वो पीटी सॉइल में आप क्या देखते हो कि वहां पे आपको देखने को मिलेगा कि ये जो पत्ते वगैरह जो है ना, फॉरेस्ट वगैरह के पेड़ पौधे के पत्ते, डाल वगैरह जो है, ये सब बहुत ज्यादा मिलेगा आपको, है ना। तो आपको ट्री का जो डिकम्पोज्ड कंपाउंड बहुत ज्यादा मिलेगा। मतलब बेसिकली प्लांट जो है, कोई भी बायोटिक एजेंट, वो बिल्कुल इफेक्ट डालता है सॉइल फॉर्मेशन में। तो कौन नहीं डालता है? कैटल ग्रेजिंग, आप जानवरों को चरा रहे हो, वो इफेक्ट नहीं करता है, है ना। हाँ, लेकिन एक चीज मैं बता दूं, जानवरों के चराने से कैटल ग्रेजिंग से क्या होता है? सॉइल इरोजन होता है। क्या होता है? सॉइल इरोजन, ठीक है, मिट्टी का कटाव बहाव अवक्षेपण जो होता है ना वो होता है, ठीक है। अगला देख लेते हैं, major portion of the Safed Koh mountain. तो ये नाम आपने बहुत लोगों ने फर्स्ट टाइम सुना होगा, सफेद कोह माउंटेन। ये कहाँ है? तो ये आपको मिलेगा पाकिस्तान और अफगानिस्तान के बॉर्डर एरिया में। पाकिस्तान अफगानिस्तान के बॉर्डर एरिया में वहां पे एक नदी भी बहती है जिसका नाम है काबुल। याद रखना, अफगानिस्तान में एक शहर भी है काबुल और एक नदी भी है जिसका नाम है काबुल, ठीक है। और ये सफेद कोह जो है अफगानिस्तान पाकिस्तान के बॉर्डर में आपको मिलेगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। A mass of snow and ice that moves slowly under the influence of gravity along a confined course away from its place of accumulation is called. Question पढ़ के बड़ा अजीब सा लग रहा है, लेकिन आंसर बहुत आसान है। आंसर क्या है इसका? ग्लेशियर कैसे होगा समझो। मान लो एक पहाड़ है, एक माउंटेन है, तो माउंटेन की ढाल पे, ये माउंटेन है ना, माउंटेन की ढाल पे यहाँ पे काफी सारा बर्फ जमा है मान लो, तो ये धीरे धीरे बर्फ नीचे खिसकेगा ना। क्यों नीचे खिसकेगा? ग्रेविटी के कारण, गुरुत्वाकर्षण के कारण। अगर ढाल पे कोई चीज रखोगे तो वो धीरे धीरे सड़क के नीचे आएगी, है ना, सरकते हुए नीचे आएगी। तो माउंटेन पे अगर मान लो यहाँ पे ग्लेशियर है, बर्फ है, तो वो बर्फ धीरे धीरे नीचे खिसक के नीचे आती है, है ना, नीचे धीरे धीरे आती है। तो ये बड़ी सी जो बर्फ, बहुत सारा बर्फ होता है ना माउंटेन में, इतना सा तो नहीं होगा क्या आइसक्रीम बनाओगे, बहुत सारी बर्फ होती है, तो उसे बोलते क्या है, उस बर्फ को ही तो बोलते हैं ग्लेशियर। आप लोगों ने जरूर सियाचिन ग्लेशियर सुना होगा, है ना, सियाचिन ग्लेशियर जरूर सुना होगा आप लोगों ने, तो ग्लेशियर। ना अगला देख लेते हैं question. Which of the following nation is smallest neighbour of India in terms of area? India के नेबर्स की अगर बात करें तो उनमें से सबसे छोटा नेबर कौन सा है? तो जो ऑप्शन दिए गए हैं तो आंसर हो जाएगा मालदीव। मालदीव जो नेबर हमारा है वो इंडिया का सबसे छोटा नेबर है। मालदीव की कैपिटल, मालदीव के कैपिटल है माले। क्या है कैपिटल? माले। मालदीव को देखोगे ना तो हमारा कंट्री को अगर आप देखोगे तो यहाँ पे मालदीव बहुत छोटी छोटी आइलैंड है। कौन से ओशन में? तो इंडियन ओशन में, है ना, हिंद महासागर में, इंडियन ओशन में मालदीव एक छोटी छोटी आइलैंड है। और ये मालदीव से थोड़ा सा ऊपर हमारा लक्षद्वीप भी यहीं पे है। लक्षद्वीप एंड मालदीव, मालदीव दूसरा कंट्री है, लक्षद्वीप तो हमारा है। लक्षद्वीप एंड मालदीव के बीच में जो वाटर है इसको बोलते हैं एट डिग्री चैनल। याद रखना है कितना, एट डिग्री चैनल बोलते हैं इसे, ठीक है, एट डिग्री चैनल बोलेंगे इसे। नाउ यहां पे जो बाकी ऑप्शंस जो देख रहे हो, नेपाल, बांग्लादेश, अफगानिस्तान, आप एक काम करो तो इंडिया के इन सब के अलावा इंडिया के और कौन से नेबरिंग कंट्री है, अगर आपको नाम पता है तो बताओ मुझे कमेंट करके, ठीक है, या फिर टोटल कितने नेबरिंग कंट्री है। अच्छा, टोटल कितने नेबरिंग कंट्री है ये बताओ मुझे। अगला देख लेते हैं MCQ. Which of the following soil is found in the area of heavy rainfall and high humidity?
ऐसा जगह जहां पे बहुत ज्यादा बारिश होती हो, हेवी रेनफॉल होता हो और हाई ह्यूमिडिटी, वायु में आर्द्रता बहुत ज्यादा हो, ह्यूमिडिटी बहुत ज्यादा हो, ऐसे प्लेस में जो सॉइल जो है किस तरीके का सॉइल मिलेगा, तो ऐसे प्लेस में आपको पीटी सॉइल मिलेगा। थोड़ा देर पहले मैं बता रहा था पीटी सॉइल। देखो होता क्या है कि मान लो एक फॉरेस्ट है, पेड़ पौधे के पत्ते तो नीचे गिरते हैं, है ना, पत्ते काफी सारे जमीन पर गिरते हैं, लेकिन ये पत्ते क्या होता है, डिकम्पोज हो जाते हैं, सर गल के वही मिट्टी में मिल जाते हैं, ठीक है। तो वो सर गल के मिट्टी में मिल जाते हैं, मिट्टी का ही भाग बन जाते हैं, मिट्टी का ही सॉइल का ही पार्ट बन जाते हैं। लेकिन होता क्या है, अगर एक ऐसे एरिया में देखो जहां पे रेनफॉल बहुत ज्यादा होती हो, रेनफॉल बहुत ज्यादा होती है, बारिश बहुत ज्यादा होती है, तो ये जो मिट्टी के जो पत्तों का डिकम्पोजिशन जो हो रहा है ना, पत्तों का जो ये सड़ने गलने वाला जो ये काम हो रहा है, ये बहुत स्लो होता है, बहुत धीमा होता है। इस कारण से उस मिट्टी में आपको बहुत सारा ऑर्गेनिक कंपाउंड मिलेगा। अब वो ऑर्गेनिक कंपाउंड उसी से ना ये पीटी सॉइल बनता है। पीटी सॉइल जनरली एसिडिक होता है, कैसा होता है, एसिडिक होता है, ठीक है। तो अम्लीय श्रेणी का होता है, ठीक है, एसिडिक होता है। अब पीटी सॉइल की अगर बात करें तो इसमें ह्यूमस बहुत ज्यादा होता है। ह्यूमस, ह्यूमस मतलब यही पेड़ पौधों के जो पत्ते के सड़े गले जो अवसा, जो भाग जो बच गया है, जो डिकम्पोज होकर के जो पार्ट बच गया है, ये देखो एक चीज मैं बताऊं कि यहाँ पे जो भी हिंदी ट्रांसलेशन आप देख रहे हो ना, ये अगर आपको कहीं पे भी समझने में दिक्कत होता है तो आप इंग्लिश को थोड़ा देर के लिए आप फॉलो करना है ना। अब ऐसे कहीं पे भी कोई डाउट आ रहा है तो आप डायरेक्टली स्क्रीनशॉट लो और स्क्रीनशॉट लेकर के डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का मिल जाएगा आपको लिंक, वहां जुड़ के डायरेक्टली आप उनसे बात कर सकते हो, कहीं पे डिस्कस करना है तो, ठीक है। अगला बढ़ लेते हैं हम लोग। With how many countries share the natural heritage of Caspian Sea. तो कैस्पियन जो सी uh, जो है, इस, इसके चारों ओर, कैस्पियन सी को अगर आप देखोगे ना तो कैस्पियन सी के चारों ओर कौन कौन से कंट्री है बेसिकली ये पूछ रहे हैं। आपको एक बात मैं बताऊं, कैस्पियन सी तो बोलते हैं लेकिन असल में ये है एक लेक, असल में है ये एक झील, और ये दुनिया की सबसे बड़ी लेक है, लार्जेस्ट लेक। लेकिन कैसी वाली, सॉल्ट वाटर वाली है ना, सॉल्ट वाटर वाली। देखो लार्जेस्ट लेक में फ्रेश वाटर का भी लेक हो सकता है और सॉल्ट वाटर वाला भी लेक हो सकता है। तो कैस्पियन सी वर्ल्ड का लार्जेस्ट लेक भी है। अगर मैं पूछता हूं वर्ल्ड का लार्जेस्ट लेक कैस्पियन सी, मैं पूछता हूं वर्ल्ड का लार्जेस्ट सॉल्ट वाटर लेक, तो वो भी होगा कैस्पियन सी, है ना, खारे पानी की झील दुनिया की। मैप में थोड़ा इसको देख लेते हैं, समझ में आएगा थोड़ा सा। तो ये देखो, ये जो आप देख रहे हो ना, यहां पे आप जैसे देख रहे हो, अच्छा मैं कलर थोड़ा सा बदल लूं इसमें, तो आपको ब्लैक कलर ले लेता हूं मैं, हाँ चलो। तो यहां पे आप देखोगे तो यहां पे आपको ईरान मिलेगा, ठीक है, यहां पे आपको किर्गिस्तान मिलेगा, यहां कजाकिस्तान मिलेगा, यहां रशिया मिलेगा और यहां अजरबैजान मिलेगा। तो यहां पे देखो कितने कंट्री से घिरा हुआ है, एक दो तीन चार पांच, तो पांच कंट्रियों से घिरा हुआ है कौन सा, कैस्पियन सी। ये जो बीच में जो देख रहे हो ना ये वाला, ये कैस्पियन सी है, ठीक है, कैस्पियन सी है आपका ये, ठीक है। अच्छा वैसे मैं एक और यहां पे मैं मार्क कर दूं, तो यहाँ पे एक चीज ये देखो, तो यहाँ पे आपको एक माउंटेन मिलेगा जिसको क्या बोलते हैं, यूराल माउंटेन। क्या बोलते हैं, यूराल माउंटेन आपको मिलेगा। यूराल माउंटेन क्या करता है, ये एशिया, ये वाला पार्ट एशिया है और ये सब जो देख रहे हो ना यहाँ पे, ये सब यूरोप है। तो एशिया को यूरोप से अलग करने का काम Ural mountain and Ural river, Ural नदी करती है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। Identify the factor that does not affect the salinity of ocean. Salinity of ocean का मतलब क्या है, आपको पता है ओशन का पानी, समुद्र का पानी नमकीन होता है, नमक बहुत ज्यादा होती है। तो किन कारणों से ओशन की जो सैलिनिटी जो होती है वो किन कारणों से ज्यादा होती है, नमकीन क्यों ज्यादा होता है? तो एक तो the type of marine organism found in the water bodies, ठीक है, तो इसका आंसर हो जाएगा ये, ठीक है, कि यहां पे आपको बताना है कि कौन सा कारण इसका नहीं है। तो किस तरीके की और मेराइन ऑर्गेनिज्म वाटर बॉडी में, समुद्र में कौन कौन से मेराइन ऑर्गेनिज्म मिल रहे हैं, कौन कौन से समुद्री जीव मिल रहे हैं, इससे समुद्र का सैलिनिटी का, लवणता का लेना देना नहीं है, ओशन की सैलिनिटी का लेना देना नहीं है इससे। बाकी अगर देखोगे तो विंड से होता है, बिल्कुल विंड से कैसे होगा, तो मान लो कि ये एक ओशन का पार्ट है, ये वाले एरिया में बहुत ज्यादा सॉल्ट है और ये वाले एरिया में थोड़ा कम सॉल्ट है, तो विंड क्या करेगा, काफी सारे सॉल्ट वाले एरिया को विंड फ्लो करके ले जाएगा कम वाले में, तो वो सॉल्ट मिक्स करेगा, तो विंड इफेक्ट डालता है, ठीक है। अगर किसी ओशन में बहुत सारा नदी आके मिल रही है तो नदी में से तो फ्रेश वाटर आता है, तो न, नदी अगर मान लो ओशन के जिस भाग में आकर के मिल रही है ना, या सागर के जिस भाग में आकर के मिल रही है, वहां पे आपको जो सॉल्ट है वो कम मिलेगा। क्यों? क्योंकि नदी का फ्रेश वाटर ऐड हो रहा है, ठीक है। इसके अलावा इवापोरेशन एंड प्रिसिपिटेशन के कारण भी देखेंगे कि जो सैलिनिटी जो है वो क्या होता है, वो चेंज होता है। नाउ देखो जो भी ये सब देख रहे हैं ना, अभी तो मैं आंसर बता रहा हूँ, ब्रीफ में इन सब चीजों को मैं बता रहा हूँ, बहुत ही डिटेल में इन सब का मैं जो है एक्सप्लेनेशन video लेके आऊंगा, ठीक है। इन सब का प्रॉपर कोर्स वाइज लेके आऊंगा मैं, जो कि आपके ssc chsl, ssc CGL या एसएससी एमटीएस या कोई भी एग्जाम आप ले लो, वहां काम देने वाला है। अगला देख लो, which of the following is a large group of the rock forming silicate minerals that constitute more than 50% of earth crust and is widely used in the glass and ceramic industry? तो ग्लास एंड सिरामिक इंडस्ट्री में यूज होने वाले आपको बताना है। तो देखो देखो ग्लास एंड सिरामिक ना, यहां आंसर हो जाएगा फेल्डस्पार। जो फेल्डस्पार जो है ना, इसको ग्लास एंड सिरामिक इंडस्ट्री में यूज करते हैं। हमारे अर्थ के क्रस्ट का, हमारा अर्थ का जो सबसे ऊपरी परत, जो क्रस्ट जिसको बोलते हैं, उस क्रस्ट का लगभग 51% तक होता है ये फेल्डस्पार, याद रखना है, लगभग 51% तक होता है। वैसे अगर मैं बताऊं अर्थ के क्रस्ट में कौन सा एलिमेंट सबसे ज्यादा है, याद रखो ये सब तो एलिमेंट नहीं है ना, मैं पूछता हूं कि अर्थ के क्रस्ट में सबसे ज्यादा एलिमेंट कौन सा है, तो वो हो जाएगा आपकी ऑक्सीजन, ठीक है, ऑक्सीजन है, फिर सिलिकॉन हो जाएगी, मेटल का मैं पूछता हूं तो एल्यूमिनियम आपका हो जाएगा, ठीक है। तो ये सब याद रखना है आपको। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, what layer of earth mantle lies beneath the lithosphere that has enough pressure and the heat to allow rock to flow like a liquid and viscous caramel like consistency? मतलब क्या है मैं समझाता हूं, आंसर भी बताता हूं। पहले तो आंसर आप समझ लो, इसका होगा एस्थेनोस्फीयर। अब होता क्या है, देखो अर्थ में अलग अलग लेयर है, पृथ्वी को अलग अलग परतों में बांटा गया है। उसको हम लोग बोलते हैं क्या, क्रस्ट, फिर उसके बाद आता है मेंटल, उसके बाद आता है कोर। ये जो डिवीजन हम लोग करते हैं क्रस्ट, मेंटल और कोर, ये जो डिवीजन हम लोग जो कर रहे हैं, ये डिवीजन तो है, ठीक है, ये डिवीजन जो है ये रासायनिक संरचना के हिसाब से है, है ना, सॉरी ये जो डिवीजन है ये तो है, चलो है ना, लेकिन एक और जो दूसरा डिवीजन है, ठीक है, एक और दूसरा डिवीजन है, मैं पहले उसको बता दूं। एक और दूसरा डिवीजन है, उसमें क्या होता है, सबसे पहले आता है लिथोस्फीयर। लिथोस्फीयर के बाद जो दूसरा जो लेयर आता है वो होता है क्या, एस्थेनोस्फीयर, जो यहां देख रहे हो। अब लिथोस्फीयर क्या है, तो हमारा क्रस्ट प्लस मेंटल का ऊपरी वाला भाग, अपर एरिया, मतलब क्रस्ट तो पूरा ले लेना है, अब प्लस मेंटल का थोड़ा सा एरिया, मेंटल का ऊपरी परत, ये मिला करके बनता है हमारा लिथोस्फीयर। ये मिला करके बनता है लिथोस्फीयर। जब मेंटल का ऊपरी वाला भाग, जो ऊपरी भाग जो थोड़ा सॉलिड होता है, अब प्लस क्रस्ट, ये मिला के हम लोग बोलते हैं लिथोस्फीयर। अब मेंटल का जो थोड़ा सा नीचे वाला जो भाग है वो थोड़ा सॉलिड नहीं है, वो सॉलिड नहीं है तो वो वाला भाग कैसा देखोगे, वो थोड़ा सा ना लिक्विड जैसा है, जैसा चॉकलेट, चॉकलेट को अगर गर्म करोगे तो कैसा होगा, वैसा कुछ है, ठीक है, चिपचिपा सा, तो वैसा कुछ है, उस वाले भाग को बोलते हैं एस्थेनोस्फीयर। क्या बोलते हैं, एस्थेनोस्फीयर। वहां पे क्यों चिपचिपा है, क्योंकि वहां मैग्मा है, वहां मैग्मा है। तो मैं फिर से रिपीट कर दूं, क्रस्ट प्लस मेंटल का ऊपरी वाला भाग, मेंटल का ऊपरी वाला भाग, इसको बोलेंगे क्या, लिथोस्फीयर। अब मेंटल का जो थोड़ा सा डाउन वाला, नीचे वाला जो पार्ट है, मान लो मेंटल का जो ऊपरी वाला पार्ट है उसको छोड़ दो, नीचे वाला जो पार्ट है वो थोड़ा सा आपका लिक्विड जैसा स्टेज में होता है, मैग्मा क्योंकि होती है तो उसको बोलते हैं एस्थेनोस्फीयर, ठीक है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं हम लोग, which part of ocean layer is the flattest and smoothest in the world. तो आपको क्या बताना है कि हमारे अर्थ का कौन सा पार्ट बहुत ही फ्लैटेस्ट है, स्मूथ है। तो देखो ये कैसे होगा, तो यहां पे आप जैसे देखो तो हमारा मान लो कि ये अर्थ का पार्ट है, हमें पता है ना अर्थ का जो महाद्वीप जो होती है जिसको हम लोग कॉन्टिनेंट बोलते हैं, तो ये मान लो लैंड है। अब वो लैंड फिर धीरे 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 ऐसे होगी, ऐसे होगी, ऐसे होगी, और फिर मैं समझाता हूं, हाँ ये डायग्राम से मैं समझाता हूँ क्या ये, हाँ तो देखो होता क्या है एक्चुअली में, अच्छा मान लो यहां पे वाटर है, यहां वाटर है, देखो अब चीज चीज समझो, ये जो ये जो पार्ट देख रहे हो ना, यहां पे है लैंड, ये कॉन्टिनेंट है। अब यहां पे जो व्हाइट व्हाइट जो मैं ड्रॉ कर रहा हूं, यहां से ओशन स्टार्ट हो जाता है। तो ऐसा बिल्कुल नहीं होता है कि लैंड खत्म होते ही ओशन अचानक से बहुत डीप हो जाएगा, ऐसा नहीं होता है। यहां पे देखो धीरे धीरे ओशन गहरा हो रहा है, यहां पे थोड़ा कम गहरा है, यहां थोड़ा कम गहरा है, थोड़ा कम गहरा है, देख रहे हो। अब फिर उसके बाद में देखो अचानक से गहराई बहुत ज्यादा बढ़ने लगती है, बहुत ज्यादा गहराई बढ़ने लगती है, देख रहे हो। तो ये जो देख रहे हो ना, तो इस एरिया में अगर मैं ड्रॉ करके मैं दिखाऊं तो इस एरिया में ये तो पार्ट हो गया आपका लैंड वाला, ठीक है। और यहाँ पे तो देखो हल्की जो ढाल है, हल्की जो ढाल है, ये वाले एरिया को बोलते हैं क्या, कॉन्टिनेंटल स्लोप, ठीक है, सॉरी कॉन्टिनेंटल सेल्फ। ये वाला जो पार्ट है, ये वाला जो पार्ट है इसको बोलते हैं कॉन्टिनेंटल सेल्फ, ये वाले पार्ट को कॉन्टिनेंटल सेल्फ, ठीक है। कॉन्टिनेंटल सेल्फ को क्या बोलते हैं हिंदी में, महाद्वीपीय सेल्फ। फिर उसके बाद देखो अचानक से स्लोप बहुत ज्यादा बढ़ गया, अचानक से ढाल बहुत ज्यादा बढ़ गई, ये वाले पार्ट को बोलते हैं कॉन्टिनेंटल स्लोप। याद रखो सबसे पहले कॉन्टिनेंटल सेल्फ, उसके बाद कॉन्टिनेंटल स्लोप, अचानक से ढाल बढ़ गया। अब फिर उसके बाद एकदम फ्लैट एरिया आप देख रहे हो ना, इसको बोलते हैं क्या, एबेसल प्लेन। क्या बोलते हैं, एबेसल प्लेन या फिर डीप सी प्लेन। क्या बोलते हैं, डीप सी प्लेन। तो ये फ्लैटेस्ट पार्ट होता है, ठीक है, ये वाला एरिया आप जो देख रहे हो, ठीक है, ये जो एरिया देख रहे हो, तो हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर थ्री। ये जो फ्लैटेस्ट वाला पार्ट है इसको बोलते हैं डीप सी। मैं फिर से अगर मैं डायग्राम में फिर से इसको क्लीन करके ड्रॉ करके दिखा देता हूं, फिर से मार्क करके। सबसे पहले कॉन्टिनेंटल स्लोप, कॉन्टिनेंटल सेल्फ है ना, हल्की ढाल वाला, फिर अचानक से ज्यादा ढाल वाला कॉन्टिनेंटल स्लोप, और फिर फ्लैट एरिया, ठीक है। तो ये, ये वाला पार्ट क्या है, कॉन्टिनेंटल स्लोप, ये वाला पार्ट है कॉन्टिनेंटल सेल्फ, और ये है एबसल प्लेन या फिर डीप सी प्लेन, ठीक है, डीप सी प्लेन। और कॉन्टिनेंटल सेल्फ के बाद का ये जो एरिया होता है ना, यहाँ पे है लैंड, बेसिकली कॉन्टिनेंट है, जो भी जमीनें हैं वहाँ पे है, ठीक है। अच्छा ये देखो जिस एरिया से अचानक से ढाल बढ़ना स्टार्ट हो गया ना, इस एरिया को क्या बोलते हैं, इस एरिया को बोलते हैं कॉन्टिनेंटल सेल्फ ब्रेक बोलते हैं, ठीक है, कॉन्टिनेंटल सेल्फ ब्रेक बोलते हैं। और यहाँ पे ये वाले एरिया में ना ये हल्का सा ऐसा उठा जैसा होता है, इसको बोलते हैं कॉन्टिनेंटल राइज, कॉन्टिनेंटल राइज, ठीक है। नाउ नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। Which water body, which water body in the world third largest ocean spread over an area of, ये इतना एरिया दिया हुआ है ऑन द अर्थ सरफेस। देखो यहाँ पे आपको जहाँ से ही आप देखते हो कि थर्ड लार्जेस्ट ओशन बोल रहा है, आपको पता हो जाना चाहिए। मैंने ऑलरेडी बताया पैसिफिक ओशन पूरे ओशन का 46.6% होता है, ठीक है, मतलब एक नंबर पे है ये। अटलांटिक वाला जो है वो 23.5% है, दो नंबर पे है। अटलांटिक ओशन के बारे में याद रखना है, एस शेप का है, किस शेप का है, एस, एस के जैसा है ये, ठीक है। फिर इंडियन ओशन की बात करें तो ये 19.5% के साथ में ये तीसरे नंबर पे है। और फिर सदर्न ओशन की बात करें तो ये फिर 6.1% है, ठीक है, चार नंबर पे। और फिर फाइनली जाकर के हम लोग देखेंगे आर्कटिक ओशन 4.3% है, लास्ट में है। तो यहाँ पे थर्ड नंबर पे आपको पूछ रहा है ना, थर्ड नंबर पे तो इंडियन ओशन है, आसान है। अगला देख लेते हैं, Death Valley is a desert valley in the dash that is the hottest and driest place with a world record highest temperature 134 degree Fahrenheit. तो ये जो डेथ वैली जो है ये है कहाँ पे, ये जो डिजर्ट वाला एरिया है कहाँ पे, तो ये मिलेगा आपको कैलिफोर्निया, है ना, मोजावी डिजर्ट। तो कैलिफोर्निया जो यूएस में है, ठीक है, वहाँ पे मोजावी डिजर्ट में आपको देखने को मिलेगा ये, ठीक है।
नेक्स्ट देख लेते हैं, अकॉर्डिंग टू कोपेनहेग, ठीक है, Koppen's climate classification scheme, dry climate are sub divided into capital letter S and semi region और steppe and W for the region. मतलब क्या समझाता हूं मैं, कोपेनहेग ना ये क्या है, एक इन्होंने क्लासिफिकेशन किया, इन्होंने जितने भी क्लाइमेट जो है, जितने भी जलवायु जो है दुनिया की, उसको कुछ डिवाइड किया, उसको ना, तो उसको कुछ क्लासिफिकेशन किया, उसको पांच कैटेगरी में बांटा। कौन कौन सा, ए बी सी डी, नहीं पांच नहीं, A B C D E और फिर एफ जी आर एच। याद रखना उनका क्लासिफिकेशन क्या है, ए बी सी डी ई और फिर एच, बीच का वो नहीं है, ठीक है। तो ये तो कितने क्लासिफिकेशन है, एक दो तीन चार पांच छह, छह कैटेगरी में डिवाइड किया। अब फिर इसको फिर से फर्दर डिवाइड किया, तो बी वाले को ना चार कैटेगरी में डिवाइड किया। तो बी वाला के बी, ये जो ए बी सी डी है ना, ये फिक्स है, आपको याद रखना है। तो बी किसके लिए यूज होता है, तो ड्राई क्लाइमेट के लिए बी उन्होंने यूज किया, किन्होंने, कोपेन ने, है ना। क्या कर रहे हैं इसके थ्रू, तो जो जलवायु जो है उसका अलग अलग विभाजन कर रहे हैं, क्लासिफिकेशन कर रहे हैं। तो ड्राई क्लाइमेट में आप देखोगे कि बी वाला जो है, फिर बी को चार कैटेगरी में बांटा, ठीक है, चार कैटेगरी में बांटा। तो उसमें से जो है आप देखोगे कि यहाँ पे बी एस बी आपका यहाँ पे जो है फिर एस अलग अलग बी एस के या बी एच डब्ल्यू इस तरीके के उन्होंने कोड लिखे, ठीक है, वो कोड लिखे, मैं कोड आपको प्रोवाइड करवा दूंगा। तो हुआ क्या कि ये जो क्लासिफिकेशन किया ना, इसमें से कहीं कहीं पे उन्होंने डब्ल्यू को यूज किया, दो प्लेस में डब्ल्यू यूज किया और दो प्लेस में उन्होंने एस कोड यूज किया, तो दो कैटेगरी में डब्ल्यू यूज किया। तो वो डब्ल्यू क्या के लिए यूज कर रहे थे, तो डिजर्ट वाली एरिया के लिए, डिजर्ट वाली एरिया के लिए डब्ल्यू यूज कर रहे थे। तो डब्ल्यू क्या के लिए है, डिजर्ट एरिया के रेगिस्तान के लिए। तो बी डिनोट कर रहा है ड्राई क्लाइमेट। अब बी को चार कैटेगरी में डाटा बांटा, अब वो चार में से आप देखोगे कि दो के लिए उन्होंने डब्ल्यू यूज किया, लेकिन इसमें भी थोड़ा थोड़ा डिफरेंस है, ठीक है। और वो डब्ल्यू क्या रिप्रेजेंट करता है, डिजर्ट, रेगिस्तान, ठीक है। Next, what is the name of the zone zone where trade wind converge. तो ट्रेड विंड जहां मिलते हैं उस एरिया को क्या बोलते हैं, तो उसे बोलते हैं इंटर ट्रॉपिकल कन्वर्जेंस जोन, अंतर उष्णकटिबंधीय अभिसार क्षेत्र। अब होता क्या है ये समझो। देखो आपको पता है हमारे अर्थ में, मैं अगर अर्थ को ऐसे करके मैं ड्रॉ करूं, इक्वेटर है जीरो डिग्री है ना, विषुवत रेखा। आपको पता है कि जीरो डिग्री वाले भाग में क्या होता है कि सन, धूप जो है सबसे ज्यादा आता है, सनलाइट सबसे ज्यादा आती है, है ना। तो यहां की जो हवा जो है, यहां की जो हवा जो है जीरो डिग्री वाले भाग की हवा, मान लो ये जीरो डिग्री है, इसकी हवा ऊपर जाती है, ऊपर जाके ऐसे ऊपर जाती है, जाती है, और ऊपर जाकर के फिर जो है वो इस तरफ में, मतलब कि सदर्न हेमिस्फीयर में, दक्षिणी गोलार्ध में और उत्तरी गोलार्ध में, इस तरफ में नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में, तो जीरो डिग्री से हवा ऐसे उठेगी उठेगी और फिर इस तरीके से ऐसे होकर जाने लगेगी। मतलब जीरो डिग्री से हवा ऐसे उठा और फिर ऐसे जाकर के फिर लगभग तीस डिग्री आते आते तक वो हवा फिर नीचे डाउन आने लगती है इस तरीके से, है ना, ऐसे ही होता है ना। तो मैं इसको थोड़ा सा इरेज करता हूं एक बार के लिए समझाने के लिए। तो होता क्या है, मान लो ये जीरो डिग्री वाली लाइन है।
तो यहाँ से हवा ऐसे करके जाएगी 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 और लगभग 30 डिग्री के आसपास, 30 डिग्री के आसपास, दोनों ही तरफ में 30 डिग्री के आसपास जो है, अब ये थोड़ा बहुत वैरी करता है, कहीं 30 है कहीं 35 है, तो 30 डिग्री के आसपास में हवा जो है ये नीचे आने लगती है। तो 0 डिग्री वाले क्षेत्र में क्या बन जाता है, लो प्रेशर, लो प्रेशर है ना, कम निम्न चाप वाला, निम्न वायुदाब वाला क्षेत्र बन जाता है, लो प्रेशर रीजन बनता है। और ये 30 डिग्री वाले जो एरिया जो है ना, यहाँ पे आपको मिलेंगे हाई प्रेशर वाले एरिया, हाई प्रेशर, उष्ण चाप वाले, उष्ण वायुदा, वायुदाब चाप वाले एरिया जो है वहाँ पे मिल जाएँगे। तो हमें पता है हमेशा हवा जो है वो हाई प्रेशर से लो प्रेशर की, तो, की तरफ फ्लो होता है, मतलब उष्ण आपकी जो जहाँ पे अधिक जल, अधिक जो वायुदाब है वहाँ से निम्न वायुदाब की तरफ फ्लो होता है। तो हवा कुछ ऐसे बहेगी, ऐसे हवा कुछ ऐसे बहेगी, याद रखना है, हवा कुछ ऐसे फ्लो होगी। तो ये जो हवा बह रही है ना, इन हवाओं को ही बोलते हैं ट्रेड विंड। इनको क्या बोलते हैं, ट्रेड विंड। अब ये जो ट्रेड विंड जो है, आपको देख के लग रहा है कि 0 डिग्री पे आकर के ये मिल रही है ना, लेकिन ये वाला जो एरिया जो है ना जहाँ पे मिल रही है, इस एरिया को क्या बोलता है, इंटर ट्रॉपिकल कन्वर्जेंस जोन। अब जरूरी नहीं है कि ये जो इंटर ट्रॉपिकल कन्वर्जेंस जोन जो है ये हमेशा 0 डिग्री के ही वहाँ पे हो, ये खिसकता रहता है। कभी ये जो एरिया जो है 0 डिग्री के आसपास रहेगा, कभी ये एरिया थोड़ा सा और ऊपर आ जाएगा, 10 डिग्री के आसपास रहेगा, कभी इधर में आ जाएगा, तो ये शिफ्ट होता रहता है। ठीक है, कैसे वर्क करता है वो बाद में अलग से डिटेल वीडियो में हम लोग समझेंगे। तो शिफ्ट होता रहता है, तो इसी को यही क्या है, इंटर ट्रॉपिकल कन्वर्जेंस जोन। समझ में आया? कहीं पे भी डाउट हो बिल्कुल फील फ्री होके आराम से मुझसे बात कर सकते हो। डिस्क्रिप्शन में मैंने जैसे बताया कि लिंक है, है ना, डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक है, आप मुझसे जुड़ो, डायरेक्टली बात करो, ठीक है, वन टू वन मैं डायरेक्टली बात करूँगा आपसे। नेक्स्ट देख लो, which of the following mineral is not found in river, alluvial placer and on the coast specially the beaches. तो आप जनरली देखोगे कि जो बॉक्साइट, अ, को छोड़ करके ये जो टिन, प्लेटिनियम, गोल्ड जो है ना, ये आपको थोड़े पहाड़ी क्षेत्रों में मिल रहे हैं, जैसे हिमालय वाला क्षेत्र है ना वहाँ पे मिलेंगे, या हिमालय में से अगर कोई नदियाँ बह रही है ना तो वो जमा, वो जो मिट्टी जमा कर रही है, जो सेडिमेंट्स जमा कर रही है, है ना, उन सेडिमेंट्स में जो है आपको टिन, प्लेटिनियम या गोल्ड, अ, जो है वो मिल सकता है, ठीक है, लेकिन बॉक्साइट वहाँ नहीं मिलता है, ठीक है, बॉक्साइट वहाँ नहीं मिलता है। अगला देख लेते हैं, तो dash is a gently sloping area of oceanic basin. मैंने अभी थोड़ा देर पहले बताया, सबसे पहले लैंड, लैंड के बाद में क्या, कॉन्टिनेंटल शेल्फ, कम ढाल वाला जगह, फिर उसके बाद ज्यादा ढाल वाला जगह कॉन्टिनेंटल स्लोप, और फिर प्लेन एरिया। तो जो क्या होता है जेंटली स्लोपिंग, जेंटली स्लोपिंग मतलब कम ढाल, कम ढाल वाला एरिया ये वाला है ना, क्या बोलते हैं उसको, कॉन्टिनेंटल शेल्फ बोलते हैं उसको, ठीक है। Gently slope, wait, is gently sloping area of the ocean basin. अच्छा ये थोड़ा सा रॉन्ग मार्क हो गया है ना, डीप सी प्लेन नहीं होगा, कम स्लोप वाला कौन सा होगा, कॉन्टिनेंटल शेल्फ होगा, ठीक है, कॉन्टिनेंटल शेल्फ, ऑप्शन नंबर 2 आंसर होगा, ठीक है, थोड़ा गलती से हो गया है। जेंटली स्लोपिंग ये है, ज्यादा स्लोपिंग वाला क्या है, कॉन्टिनेंटल स्लोप है, और ओशन डीप्स तो हो गए वो एकदम फ्लैट प्लेन एरिया वाले हो गए, ठीक है।
ठीक है, नाउ अगला देख लो, Dash plain are formed due to weathering of soluble rock such as limestone and dolomite. देखो होता क्या है, मान लो कि ये एक जमीन है, एक लैंड है, इस जमीन के अंदर में काफी सारे बड़े-बड़े, अ, काफी सारे जो है चट्टान है, है ना, रॉक्स है। वो रॉक किस चीज के बने हुए हैं, मान लो वो कैल्शियम के बने हुए हैं, ठीक है, लाइमस्टोन के बने हुए हैं, डोलोमाइट, लाइमस्टोन डोलोमाइट में आपको कैल्शियम मिलेगा, ठीक है। तो इन चट्टानों में क्या है, काफी सारा कैल्शियम है, लाइमस्टोन है, डोलोमाइट है। होगा क्या, जब बारिश होगा, जब रेनफॉल होगा, तो पानी जब जमीन के अंदर जब जाएगा ना, तो वो क्या करेगा, ये जो चट्टान जो देख रहे हो, ये जो रॉक जो देख रहे हो, इन सबको घोल देगा, इन सब, इन सब, ये सब इसमें घुल जाएँगे, सॉल्युबल हो जाएँगे। तो एज अ रिजल्ट क्या होगा, लैंड तो रहेगा और उसके नीचे में ये जो एरिया जो घुल के, ये, ये घुल के वाटर के साथ ये फ्लो होके कहीं और चला जाएगा। एज अ रिजल्ट जमीन के अंदर में आप देखोगे इस तरीके से बड़े-बड़े जो है ना केव जैसे, गुफा जैसे जो है ये बन जाएँगे, ठीक है। तो इसे ही क्या बोलते हैं, कार्स्ट बोलते हैं, यही क्या बोलते हैं, कार्स्ट, ठीक है, इसे क्या बोलते हैं, कार्स्ट बोलते हैं, ठीक है। अगला देख लेते हैं, अगला question, what do you call the point in the orbit of the moon और satellite at which it is nearest to earth. तो हम लोग देखेंगे जब मून जो है ये अर्थ से नियरेस्ट होता है तो उस टाइम को बोलते हैं क्या, पेगी, ठीक है। और जब दूर होता है तो एपोगी। जब नियरेस्ट के लिए क्या वर्ड यूज करते हैं, पेगी जो है, और दूर के लिए एपोगी, याद रखना है आपको, ठीक है। अगला देख लो, which are the following type of the rock are formed by the lithification process. Lithification क्या होता है, आपको पता है जो भी रिवर जो है, नदियाँ जो है, वो अपने साथ काफी सारे बालू, पत्थर, सैंड, सिल्ट वगैरह, स्टोन्स वगैरह फ्लो करके लेके आती है। अब उसको लेयर बाय लेयर जमा करती है, एक एक लेयर बाय लेयर जमा करती है। इस पूरे प्रोसेस से फाइनली क्या, जो रॉक बनता है उस रॉक को तो क्या बोलते हैं, सेडिमेंट्री रॉक, और ये प्रोसेस को बोलते हैं लिथिफिकेशन। क्या बोलते हैं, लिथिफिकेशन। इग्निशियस रॉक जो है ये कैसे बनता है, जब लावा वगैरह जो है वो सॉलिड होता है, लावा जब जम जाती है, है ना, मैग्मा जब सॉलिडिफाई होता है तब बनता है उससे, और इसको प्राइमरी रॉक भी बोलते हैं। मेटामॉर्फिक रॉक तो कब बनेगा, जब किसी भी रॉक में, कोई भी रॉक, कोई भी रॉक ले लो, वो रॉक में बहुत ज्यादा हीट अप्लाई हो रहा है, बहुत ज्यादा प्रेशर अप्लाई हो रहा है, तो उससे क्या होगा, वो रॉक चेंज होकर कन्वर्ट होता है, तो उसको बोलते हैं metamorphic rock. Next, identify the shallowest part of the ocean. Ocean का सबसे कम शैलोएस्ट पार्ट, सबसे कम गहरा वाला जो एरिया जो होता है वो कॉन्टिनेंटल स्लेल्फ होता है, है ना, क्योंकि कॉन्टिनेंटल स्लोप में तो देखो काफी डीप मिलेगा, यहाँ पे काफी डीप मिलेगा। ट्रेंचेस क्या होता है, कॉन्टिनेंटल स्लोप में ही जो है ना बीच बीच में ना बहुत सारे ना दरारें होती है, क्रैक्स होते हैं। ये लैंड, ये हो गया कॉन्टिनेंटल शेल्फ, कॉन्टिनेंटल फिर स्लोप, फिर ये प्लेन एरिया, तो कॉन्टिनेंट ये लैंड है, इधर में लैंड है, है ना, और ये डीप सी प्लेन, और ये हो गया कॉन्टिनेंटल सेल्फ, और ये हो गया कॉन्टिनेंटल स्लोप। तो कॉन्टिनेंटल स्लोप जो है ना, इसमें काफी सारे ना दरारें होती है, क्रैक्स होते हैं, उन क्रैक्स को ही बोलते हैं ट्रेंच। आप लोगों ने सुना होगा मरियाना ट्रेंच, है ना, मरियाना ट्रेंच। इसका डेप्थ कितना है अगर पता है तो बताओ मुझे, मरियाना ट्रेंच का डेप्थ का है, लोकेशन या फिर लोकेशन आपको पता है तो वो बताओ मुझे, ठीक है। अगला देखते हैं, Which of the following is the Galilean moon that was discovered in 1610 by the Italian astronomer Galileo Galilei using a homemade telescope? तो घर के बने हुए टेलीस्कोप से खो, खोज दिया इन्होंने, है ना, घर के बने हुए टेलीस्कोप से इन्होंने क्या खोज दिया था, ये जो गैलीलियो गैलीलियो गैलीन जो है, इन्होंने एक मून ढूंढ लिया। वो मून क्या है, वो है गैनीमीड, ठीक है, गैनीमीड। ये हमारा सोलर सिस्टम, सोलर सिस्टम मतलब सन प्लस एट प्लेनेट, हमारे आठ प्लेनेट है ना, आठ ग्रह है, अब प्लस इसके जो भी सैटेलाइट है, जो भी उपग्रह है, इन सबको मिला के सोलर सिस्टम बनता है। इस सोलर सिस्टम में सबसे बड़ा जो सैटेलाइट है, सबसे बड़ा जो उपग्रह है, वो आपकी गैनीमेड ही है। वो आपकी कौन सी है, गैनीमेड ही है, याद रखना है, ठीक है, गैनीमेड। इसका साइज इवेंट मैं बताऊं ना तो आप जो मर्क्यूरी प्लेनेट आप पढ़, पढ़ते हो ना, मर्क्यूरी प्लेनेट, बुध ग्रह, बुध ग्रह से भी ये बड़ा है, ठीक है, गैनीमेड जो है बुध ग्रह से भी बड़ा है। इसके अलावा फोबोस आपको पता है, ये मार्स का एक सैटेलाइट है, फोबोस एंड डिमोस दो है, मार्स के सैटेलाइट है, मंगल ग्रह का है। टाइटन जो है ये आपकी जुपिटर, शनि जो ग्रह है जुपिटर, जुपिटर की सैटेलाइट है, जुपिटर की उपग्रह है टाइटन, ठीक है, याद रखना है। पूछा गया एग्जाम में, ssc chsl एग्जाम में बहुत बार ये क्वेश्चंस रिपीट पूछे जाते हैं, ठीक है, क्वेश्चंस रिपीट होते हैं ssc chsl एग्जाम में, ठीक है, तो इसीलिए मैं बार बार बोल रहा हूँ ssc chsl 2023, ssc chsl 2024 रिपीट हो गए क्वेश्चंस। आप वहां पे पहले के जो प्रीवियस ईयर के pyq जो है ना उसको बिल्कुल देखो। Now Amazon River, uh, Amazon River considered the longest river in the world, uh, with a length of 6,400 kilometer is located in the northern part of. तो ये कहाँ है? तो ये है साउथ अमेरिका में। अब यहाँ पे देखो, यहाँ पे लिखा है लॉन्गेस्ट रिवर, अमेजन को बोल रहे हैं लॉन्गेस्ट रिवर, लेकिन हमने तो पढ़ा है कि जो नाइल रिवर जो है, नाइल रिवर जो है वो लॉन्गेस्ट है। लेकिन ये जो क्वेश्चन है ये मैंने नहीं बनाया, ये एसएससी का पूछा गया है। तो एसएससी वाले जो है ssc chsl में पूछा गया है, तो ssc chsl वाले जो है अमेजन रिवर को लॉन्गेस्ट बोल रहे हैं, ठीक है। देखो तो है कहां पे, तो ये जैसे वर्ल्ड मैप में ये वाला जो है ना, ये आप देखो तो ये आपकी है कौन सी, साउथ अमेरिका, साउथ अमेरिका। तो साउथ अमेरिका के यहाँ पे आपको अमेजन, अमेजन नदी मिलेगा यहाँ पे, ठीक है। और ये बहते हुए कहां जाके मिल जा रहे हैं, ये जो देख रहे हो ना, ये वाले भाग, ये वाला भाग जो देख रहे हो, ये क्या है, ये है अटलांटिक ओशन, अटलांटिक महासागर है ये, ठीक है। तो बहते हुए अटलांटिक महासागर में गिर जाती है, ठीक है। नेक्स्ट देख लो, what type of precipitation is commonly at the equatorial depression in the Congo basin, Amazon basin and island of South East Asian Asia. देखो कॉन्गो बेसिन की बात करो।
अमेजन बेसिन की बात करो या फिर साउथ ईस्ट एशिया की बात करो, तो यहाँ पे आपको किस तरीके की प्रेसिपिटेशन, जनरली किस तरीके की बारिश देखने को मिलेगी। तो ये जो कॉन्गो बेसिन, अमेजन बेसिन और साउथ ईस्ट एशियन वाला जो एरिया जो है ये है कहाँ, तो मैप में एक बार देख लो। तो मैं थोड़ा सा इरेज करके मैं दिखा देता हूँ। ये वाला एरिया है कॉन्गो बेसिन अफ्रीका में, ठीक है। अमेजन बेसिन ये है, अमेजन घाटी, और यहाँ पे साउथ ईस्ट एशिया का जो बात कर रहे हैं ना, ये वाला एरिया, तो ये वाले एरिया में आप देखोगे ना, यहाँ से एक लाइन गुजरती है, वो लाइन कौन सी है, जीरो डिग्री लैटिट्यूड, इक्वेटर, जिसे विषुवत रेखा बोलते हैं, भूमध्य रेखा। तो भूमध्य रेखा जो इक्वेटर जो है वहां पे बहुत ज्यादा रेनफॉल होती है यहाँ पे इन एरिया में, ठीक है। इधर तो कॉन्गो बेसिन, अमेजन बेसिन, ये हमारा अंडमान निकोबार एंड इंडोनेशिया, मलेशिया, ये सब जो एरिया जो है ना, यहाँ पे बहुत ज्यादा बारिश होती है, ठीक है। तो यहाँ पे आपको, सॉरी, यहाँ पे आपको क्या मिलेगा, तो यहाँ पे आपको मिलेगा कन्वेंशनल प्रेसिपिटेशन, ठीक है। कन्वेंशनल प्रेसिपिटेशन, कन्वेंशनल प्रेसिपिटेशन क्या होता है मैं थोड़ा समझाता हूं, ठीक है। नाउ अच्छा, इसका जो हिंदी ट्रांसलेशन जो है ना, यहाँ पे थोड़ा सा कुछ गड़बड़ हो गया, ठीक है। तो इसको आ, ये पारंपरिक अवक्षेपण नहीं बोलते, कुछ और बोलते हैं, मैं कमेंट करके मैं बेटर है मैं बता दूंगा, ठीक है। इसको हिंदी में कुछ और बोलते हैं। नाउ होता क्या है, देखो जो इक्वेटर वाली एरिया है ना, जीरो डिग्री वाली जो एरिया जो है, वहां पे सन का लाइट बहुत पड़ता है, सन का धूप बहुत ज्यादा पड़ती है। एज अ रिजल्ट वहां पे जो भी है ना, जो भी वहां पे जो भी जलराशि जो भी देखते हो, वहां पे जो भी झील है, लेक है, ओशन, ओशन वगैरह है, रिवर है, उन सब का वाटर ऊपर जाएगा, क्लाउड बनेगा और उसी एरिया में फिर बारिश होगी, ठीक है। जनरली होता क्या है, दिन भर धूप होगी और शाम होते होते तक, इवनिंग मतलब दोपहर के बाद, आफ्टरनून के बाद वहां पे काफी बारिश, अच्छी खासी बारिश होती है, काफी सारी लाइटनिंग होगी और साल में 365 दिन में से लगभग लगभग 300 दिन बारिश होती है इस एरिया में, जीरो डिग्री वाले एरिया में, ठीक है। तो वहां पे जो बारिश होती है ना, खूब बारिश होती है, बल्कि ऐसा नहीं कि थोड़ा सा, खूब बारिश होती है। तो उस एरिया में बोलते हैं कन्वेंशनल प्रिसिपिटेशन वहां पे होती है, ठीक है। और इस एरिया में आपको एक फॉरेस्ट मिलता है जिसको बोलते हैं क्या, जिसको बोलते हैं वर्षा वन, है ना, रेन फॉरेस्ट, रेन फॉरेस्ट वर्षा वन यहाँ पे मिलती है, ठीक है। अगला देख लो। In the early 1900s, which German climatologist divided the world climate into different category based on the temperature, amount, rainfall and the time of the year when the rainfall occurs? तो टेम्परेचर कितना होता है, बारिश कितनी होती है और बारिश कब होती है, इसके हिसाब से एक जर्मन क्लाइमेटोलॉजिस्ट थे, वो जो जलवायु से रिलेटेड, जलवायु से रिलेटेड अध्ययन करते थे, तो उन्होंने क्या किया, उन्होंने एक क्लासिफिकेशन किया पूरे दुनिया की जलवायु का, पूरे वर्ल्ड के आपका क्लाइमेट का क्लासिफिकेशन किया। तो किन्होंने, कॉपेन ने, है ना, कॉपेन ने। अब बाकी जो नाम देख रहे हो ना, तो ये देखो, ये तो एक शेफ है, खाना अच्छा बना पकाते हैं, है ना, टेस्टी वाले। और रुडोल्फ जीजर जो है, इन्होंने इनके साथ, कॉपेन के साथ काम किया था, मिलके काम किया था इन्होंने।
अल्फ्रेड वैगनर कौन थे? तो हमें पता है हमारा अर्थ बहुत सारे प्लेट से मिलकर बना है ना, प्लेट, हम लोग जिसको प्लेट टेक्टोनिक, टेक्टोनिक प्लेट्स बोलते हैं, यही प्लेट टकराने से भूकंप भी आती है, अर्थक्वेक भी होती है। तो ये सभी प्लेट एक टाइम में मिले थे जिस समय हम लोग इसको पेंजिया बोलते हैं। तो ये सब जो बातें हैं, ये सब जो बातें बता रहा हूँ, प्लेट वाली, ये पेंजिया वाली, ये सभी मिले हुए थे, ये सब वैगनर ने बताया था, अल्फ्रेड वैगनर का थ्योरी है ये, ठीक है। Next question, which sea in the northwestern part of Indian Ocean that cover a, a total area of approximately इतना square miles form a part of the major sea route between Europe and India. तो आपको बेसिकली वो सी बताना है जो सी एक बहुत ही इंपॉर्टेंट एरिया है जहां से इंडिया एंड यूरोप के बीच में ट्रेड होता है, व्यापार होता है। तो मैं पूरे वर्ल्ड यहाँ पे मैप में दिखा देता हूं, ये आंसर हो जाएगा अरेबियन सी। मैप में देख लेते हैं इसको एक बार। तो ये देखो, ये हमारा भारत है, ठीक है, और यहाँ पे ये है यूरोप, यहाँ पे यूरोप है। तो इंडिया को अगर यूरोप कोई भेजना होता है ना कुछ, तो इंडिया से जहाज ऐसे आते हैं। अब ये वाला जो भाग देख रहे हो ना, यहाँ पे है अरेबियन सी, अरेबियन सी, अरब सागर। तो इंडिया से क्या होता है, वो ऐसे करके जाती है, ऐसे करके जाती है, ऐसे करके होते हुए यहाँ पे आपको पता चलेगा कि आपको क्या है, स्वेज कैनाल है, है ना, स्वेज कैनाल है, स्वेज नहर है, उससे होके फिर ऐसे जा करके, ऐसे जा करके, या फिर ऐसे करके जाती है, ठीक है। और ये वाला जो पार्ट जो देख रहे हो ना, ये जो वाटर जो देख रहे हो, इसको बोलते हैं मेडिटेरियन सी, ठीक है, मेडिटेरियन सी बोलते हैं इसको। तो इस तरीके से जो है इंडिया एंड यूरोप का व्यापार होता है, ट्रेड होता है, ठीक है। तो अरेबियन सी से होकर जाती है ना, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, अरेबियन सी हो जाएगा, ठीक है। नाउ नेक्स्ट देख लेते हैं हम लोग। Now, which climate zone has an average temperature of over 64 degree Fahrenheit throughout the year and more than 50 inch of rainfall each year? तो अभी जस्ट मैंने थोड़ा देर पहले बताया, ट्रॉपिकल एरिया जीरो डिग्री वाला जो एरिया जो है खूब बारिश होती है और एवरेज टेम्परेचर अठारह डिग्री के आसपास में होता है, ठीक है। Now, what happened to the salinity at surface of the ocean? ठीक है, तो इनमें से क्या होगा जब जिससे ओशन की सैलिनिटी, ओशन की जो लवणता जो है उसमें इफेक्ट आएगा। तो increase by the loss of water और आइस और इवापोरेशन। देखो होता क्या है, मैं समझाऊं, मान लो एग्जांपल के लिए, एग्जांपल से समझाता हूं आपको समझ में आएगा। मान लो आपने क्या किया, एक लीटर पानी लिया, कितना, वन लीटर पानी लिया, अब उसमें वन केजी नमक डाल दिया, एक लीटर पानी उसमें एक केजी आपने नमक डाल के मिला दिया, ठीक है, उसको आप पियो तो आपको कैसा लगेगा, काफी नमकीन लगेगा, बहुत ज्यादा सॉल्ट रहेगा उसमें, नमकीन काफी लगेगा। अब आप क्या करो, इसको थोड़ा गर्म करो, गर्म करोगे तो एक लीटर पानी में से मान लो 500 एमएल पानी उड़ के चला गया, भाप बन के चला गया, इवापोरेशन हो गया। तो अब पानी कितना बचा, अब बचा आधा पानी बचा 500 एमएल, लेकिन जो सॉल्ट है, जो नमक जो है वो तो अभी भी एक केजी है ना, नमक तो कहीं नहीं गया, आपने हीट किया तो पानी उड़ के चला गया, नमक तो वहीं पे है। तो अब जो ये वाटर है ये पहले से भी ज्यादा नमकीन होगा, मतलब सैलिनिटी बढ़ गई। वैसे ही ओशन में जब इवापोरेशन होता है, है ना, जो समुद्र महासागर सागरों में जब इवापोरेशन होता है, वाष्पीकरण जब होता है, तो पानी तो भाप बन के उड़ के चला जाएगा, लेकिन जो सॉल्ट ओशन वाली है वो तो वहीं रह गई ना। तो अगर इवापोरेशन ज्यादा होगा तो वो सागर, वो समुद्र का पानी और ज्यादा खारा होगा और नमकीन होगा, ठीक है।
Next, big bang theory explains. Big bang theory बताता है हमें कि यूनिवर्स, दुनिया किस तरीके से बना है ना, दुनिया किस तरीके से बना, इसके बारे में जो स्टोरी जो है वो है बिग बैंग थ्योरी ने दिया है, ठीक है। अच्छा, अगेन फिर से मैं सवाल पूछता हूं, बिग बैंग थ्योरी किन्होंने दिया था, किन्होंने बिग बैंग थ्योरी दिया था, ठीक है। देखो थ्योरी काफी सारे दिए गए हैं कि दुनिया किस तरीके से बना, यूनिवर्स किस तरीके से बना। इसके जितने भी थ्योरी है उनमें से सबसे ज्यादा जिसको एक्सेप्ट किया जाता है वो है फिलहाल के लिए बिग बैंग थ्योरी। हो सकता है फ्यूचर में कोई और थ्योरी आ जाए, लेकिन अभी के लिए सबसे ज्यादा एक्सेप्टेबल वाला, सबसे ज्यादा मान्यता प्राप्त वाला जो है वो बिग बैंग थ्योरी ही है। नेक्स्ट देख लो, dash are build up by the liquid and solid rock erupting from the earth surface interior. तो हमारे अर्थ से, हमारे अर्थ में से गर्म गर्म जो है वो सॉलिड रॉक निकलता है, लिक्विड रॉक निकलता है। लिक्विड रॉक मतलब क्या, लावा है ना, मैग्मा जो निकलती है। अब वो सरफेस पे आके क्या होता है, जम जाता है ना, तो जम जाता है, उससे क्या बनता है, उससे वॉल्केनो बनता है, है ना, तो वॉल्केनो बनता है उससे। जैसे माउंट किलिमंजारो अफ्रीका की सबसे ऊंची पीक, अफ्रीका की सबसे ऊंची चोटी वॉल्केनो है। नेक्स्ट देख लो, which type of dam is temporary dam constructed to exclude water from a specific area. मैं आपको बताता हूं, मान लो कि ये एक जमीन है, लैंड है, और यहां पे दूसरा लैंड है, अब बीच में ओशन है, और ये ओशन के ऊपर से जो है एक ब्रिज गया हुआ है। आप लोगों ने जरूर देखा होगा, मान लो कल के डेट में इंडिया और श्रीलंका के बीच में एक ब्रिज बना दिया, तो वो ब्रिज हवा में तो नहीं झूलेगी, वो ब्रिज के लिए क्या होगा, बीच में काफी सारे पिलर लगाने पड़ेंगे जो कि सपोर्ट देंगे। ये पिलर कहां है, तो ये पिलर बनाए जाएंगे आपको ओशन में, ये पिलर बनाए जाएंगे कहां पे, समुद्र में, ओशन में। तो वहां तो पानी है, तो वहां पे फिर पिलर, वहां पे कैसे वो पिलर बनाने के लिए तो कंक्रीट वगैरह डालेंगे, वो तो पानी उसको बहा के लेकर चला जाएगा। तो इन सब केस में आप काम आता है कॉफर डैम, ये कॉफर डैम इन सब केस में काम आता है। तो जहां कहीं पे भी पानी को हटा करके वहां पे मान लो कोई पिलर बनाना है या कुछ बनाना है छोटे से एरिया में, तो उसके लिए खास तरीके का राउंड जैसा एक डैम बना देंगे, कॉफर डैम बना देंगे, चारों तरफ पानी, बीच में ये सूखा जमीन, और यहां पे पिलर बनाने का काम करेंगे। आप देखना, आप अगर कभी कभी किसी ब्रिज के ऊपर से जाते हो तो नदी के बीच में है ना, मान लो नदी फ्लो हो रही है, जिसमें थोड़ा इरेज कर देता हूं इसको, हाँ, तो मान लो नदी फ्लो हो रही है और ऐसा ब्रिज है और नदी के बीच में आप पिलर देख रहे हो, तो वो पिलर बनाते समय जब कंक्रीट डाला होगा तो नदी का पानी ने उसको बहाया नहीं, क्यों नहीं, नहीं बहाया, क्यों? क्योंकि वहां पे बनाया गया होगा कॉफर डैम, उसके थ्रू जो है उसको बनाया गया होगा, ठीक है। Now, which of the following is not an effect of the earthquake? Earthquake का कौन सा इनमें से इफेक्ट नहीं है? तो अर्थक्वेक का रेनफॉल से कोई लेना देना नहीं है, ठीक है। अर्थक्वेक का रेनफॉल से एवलांच आ सकता है। एवलांच क्या होता है कि पहाड़ों पे अर्थक्वेक की वजह से, है ना, अर्थक्वेक की वजह से क्या हो सकता है, भूकंप की वजह से पहाड़ों के जो ग्लेशियर जो है वो हो सकता है खिसक जाए, है ना, वो ग्लेशियर खिसक जाए, ग्लेशियर का कोई भाग टूट जाए, एवलांच बोलते हैं उसे। सुनामी आ सकता है, जैसे 2004 वाले में सुनामी में आया था, ठीक है।
या फिर सॉइल लिक्विडिफिकेशन हो जाए। सॉइल लिक्विडिफिकेशन मतलब जमीन का कोई टुकड़ा हो सकता है अर्थक्वेक आने की वजह से समुद्र के अंदर डूब जाए। मान लो कि कल तक ये एक जमीन था और यहाँ पे मान लो ओशन थी, ये वाला ऊपर में लैंड और ये यहाँ पे पानी जमीन, लेकिन अर्थक्वेक के आने की वजह से हो सकता है कि पानी जो है एकदम यहाँ तक आ जाए, ओशन जो है वो काफी सारा जमीन का भाग को ले सकता, हो सकता है कि उसको डुबा दे, तो इसको बोलते हैं सॉइल लिक्विडिफिकेशन। हो सकता है ये, ठीक है, हुआ भी है, ठीक है। तो वैसे रेनफॉल का कोई लेना देना नहीं है, ठीक है, अर्थक्वेक से। नेक्स्ट अगला देख लेते हैं, which outside layer of earth is less dense, thick and andesitic to granite composition। आपको पता होगा कि जहां कहीं पे भी महाद्वीप है, जहां कहीं पे भी कॉन्टिनेंट है, वहां पे जो रॉक मिलेंगे वो होते हैं कैसे वाले, उसको कॉन्टिनेंटल क्रस्ट बोलते हैं। जहां कहीं पे भी ओशन है वहां पे आपको मिलेगा, तो कॉन्टिनेंटल क्रस्ट जो है ये बने हैं ग्रेनाइट से, और जहां भी आपको ओशन मिलेगा उसको ओशन क्रस्ट बोलते हैं, और ये बना हुआ है क्या, बेसाल्ट से। तो आपको देखो ग्रेनाइट वाला पूछ रहा है ना, तो कॉन्टिनेंटल क्रस्ट हो जाएगा। अब मेंटल वगैरह कोर वगैरह तो अर्थ के अंदर में है, है ना, क्रस्ट है, क्रस्ट के नीचे मेंटल, उसके नीचे कोर, कोर को भी डिवाइड करते हैं इनर कोर आउटर कोर, ठीक है। Now in, uh, in the context of mesosphere which of the following statement is not correct? Mesosphere के बारे में कौन सा लाइन गलत है? तो इनमें से it is the layer where temperature rises very rapidly with increasing height, ये स्टेटमेंट गलत है। क्यों, समझाता हूं मैं। देखो हमारा वायुमंडल, हमारा एटमॉस्फेयर में सबसे पहले आपको मिलेगा ट्रोपोस्फियर, ठीक है। ट्रोपोस्फियर में जैसे जैसे आप ऊपर जाओगे ना तो वैसे वैसे क्या होगा, टेम्परेचर कम होता है। फिर ट्रोपोस्फियर के बाद में आपको मिलेगा कौन सा, स्ट्रेटोस्फियर। स्ट्रेटोस्फियर में उल्टा, स्ट्रेटोस्फियर में टेम्परेचर बढ़ेगा। फिर उसके ऊपर मिलेगा मेसोस्फीयर। मेसोस्फीयर में क्या होगा, टेम्परेचर फिर कम होगा, कम होते होते में माइनस हंड्रेड तक चला जाता है, माइनस हंड्रेड तक। लेकिन यहां तो बोल रहे हैं कि टेम्परेचर बढ़ रहा है ना, गलत है, है ना, टेम्परेचर बढ़ता नहीं, टेम्परेचर घटता है, ठीक है, टेम्परेचर घटता है, ठीक है। और तीसरे नंबर पे आ रहा है थर्मोस्फीयर, फिर स्ट्रेटोस्फीयर, फिर मेसोस्फीयर। देखो स्ट्रेटोस्फीयर का, देखो थर्मोस्फीयर, ट्रोपोस्फीयर के ऊपर स्ट्रेटोस्फीयर, स्ट्रेटोस्फीयर में ही ओजोन लेयर है, याद रखना, ओजोन लेयर अलग से नहीं, वो स्ट्रेटोस्फीयर का ही पार्ट है, ठीक है। Next, which of the following largest water body of the, अच्छा फिर से वही कहानी अभी जस्ट हमने देखा, तो वर्ल्ड का फोर्थ लार्जेस्ट वाटर बॉडी, मतलब चार नंबर वाला ओशन कौन सा है, सदर्न ओशन। थोड़ा देर पहले मैंने दिखाया है टोटल एरिया, याद कर लेना उसको, ठीक है। तो ये देख लो सदर्न ओशन कहां पे मिलेगा आपको, ये वाले एरिया में सदर्न ओशन मिलेगा, है ना, वर्ल्ड का चार नंबर पे मिलेगा। ये तो अटलांटिक ओशन यहाँ पे है, इंडियन ओशन यहाँ पे है, ठीक है, यहाँ पे आपको आर्कटिक ओशन मिलेगा, ठीक है, और ये सब जो है आपको मिलेगा पैसिफिक ओशन, और इधर में भी मिलेगा क्या, पैसिफिक ओशन ही मिलेगा आपको, क्योंकि वर्ल्ड तो ऐसा राउंड जुड़ा हुआ है ना, ठीक है। ये देखो ये वाला जगह और ये वाला जगह देख के लग रहा है कि दूर है, लेकिन असल में अर्थ तो ऐसे राउंड है ना, तो ये वाला जगह और ये वाला दो वाला जगह एक दूसरे से काफी सामने है, मतलब ऐसे है, एकदम सामने है, ठीक है।
Now which water body is adjacent to Atlantic Ocean located in the south east of the Gulf of Mexico? तो बताना है कि Gulf of Mexico, Gulf of Mexico से जो सटा हुआ जो एरिया जो है वाटर बॉडी है वो कौन सा है जो कि अटलांटिक ओशन का पार्ट है। तो ये देख लो, ये वाला जो एरिया जो है ना गल्फ ऑफ, अ, मैक्सिको है, और ये वाला जो है ये इसको बोलते हैं कैरिबियन सी। क्या बोलते हैं? कैरिबियन सी। और ये देखो अटलांटिक ओशन का ही पार्ट है ना, अटलांटिक ओशन का ही तो इधर में है ना, तो कैरिबियन सी हो जाएगा आंसर, ठीक है। Next, which of the following mineral primarily constitute in the iron oxide containing equal amount of the iron, iron 2 and iron 3 that is mainly used for steel manufacturing? तो आंसर हो जाएगा मैग्नेटाइट। देखो आपको बताना है आयरन का ओर, आयरन का अयस्क, आयरन कहां से निकालते हैं? तो आयरन निकालते हैं मैग्नेटाइट से। मैग्नेटाइट एक आयरन का ओर है, आयरन का लोहे का अयस्क है। मैग्नेटाइट के अलावा हेमेराइट, हेमेटाइट है, सीडेराइट है, ठीक है, तो ये सब भी आयरन के अयस्क है। यहां आयरन 2 आयरन 3 क्या बोल रहे हैं? तो देखो कुछ ऐसे एलिमेंट है, कुछ ऐसे तत्व है जो अलग अलग क्या दिखाते हैं, वैलेंसी। वैलेंसी मतलब संयोजकता, तो अलग अलग संयोजकता दिखाते हैं, अलग अलग वैलेंसी दिखाते हैं, उसमें से आयरन एक है। आयरन जो वैलेंसी 2 भी दिखाता है, वैलेंसी 3 भी दिखाता है, संयोजकता 2 भी दिखाता है, 3 भी दिखाता है, इसलिए आयरन 2 एंड 3 ऐसे लिखा हुआ है, ठीक है। नाउ अगला देख लेते हैं, ठीक है। तो देखो ssc chsl एग्जाम में क्वेश्चन अच्छे अच्छे पूछे जा रहे हैं, क्वेश्चन का लेवल हाई है, है ना। तो ssc chsl 2023 स्टूडेंट स्टूडेंट्स अगर प्रिपेयर कर रहे हो ssc chsl 2023 के लिए तो प्रिपरेशन बहुत बढ़िया से करनी है। Which of the following is incorrectly paired? तो इनकरेक्टली पेयर्ड कौन सी है? तो इनमें से है पेडोलॉजी एंड फाइटोजियोग्राफी, ये अलग-अलग वर्ड है। देखो पेडोलॉजी जो वर्ड है ना, इसका मतलब क्या होता है, आप इसमें हम लोग स्टडी करते हैं सॉइल के बारे में, मिट्टी के बारे में, चट्टान के बारे में, ठीक है। अब फाइटोजियोग्राफी में हम लोग स्टडी करते हैं प्लांट वगैरह के बारे में कि प्लांट कहाँ पे कैसे कैसे है, कि दुनिया में कहाँ पे किस तरह के प्लांट वगैरह है, ठीक है। तो ये तो मैच नहीं कर रहा है ना, अलग-अलग चीजें हैं ना, तो इसीलिए ये इनकरेक्ट है। अब बाकी जो है वो मैच कर रही है, ठीक है। Now during phenomena of aphelion approximate distance between the earth and sun, तो जब एपीलियन जब होता है तो उस समय अर्थ और सन के बीच की दूरी 152 मिलियन किलोमीटर होती है। और ये देखो, ये जो एपीलियन जो होती है ना, तो ये कब होगी आपकी 3 जनवरी को होती है। और इसी के उल्टा जो है ना, एक और होता है पेरीहीलियन, पेरीहीलियन ये होता है आपकी 4 जुलाई को, 4 जुलाई को होता है। और इस समय डिस्टेंस जो है वो सबसे कम 147 होता है, ठीक है, 147 मिलियन होता है, याद रखना है कि क्यों ऐसा हो रहा है, बिकॉज सन अगर ऐसा है ना तो अर्थ जो घूम रहा है तो अर्थ एकदम राउंड, एकदम सर्कल शेप नहीं है ना, वो अंडाकार शेप है, इलिप्टिकल शेप है, इलिप्टिकल पाथ में फ्लो कर रही है, इसी कारण से, ठीक है। अगला देख लो।
Most of the atmospheric ozone is found in which layer? तो मैंने जस्ट थोड़ा देर पहले बताया कि ओजोन लेयर आपको स्ट्रेटोस्फीयर में मिलेगा। ट्रोपोस्फीयर मिलेगा कैसे आपको? जीरो से तेरह किलोमीटर की ऊंचाई तक, जीरो से तेरह किलोमीटर की ऊंचाई तक आपको ट्रोपोस्फीयर मिलेगा। लेकिन हर जगह ये इक्वल नहीं है। आप अगर पोल पे चले जाओगे, ध्रुव जो है ना, north pole and south pole पे चले जाओगे, तो वहाँ हाइट जस्ट आठ से नौ किलोमीटर के आसपास मिलेगी आपको। और अगर आप इक्वेटर पे चले जाओ तो आपको ट्रोपोस्फीयर की हाइट अठारह किलोमीटर तक मिलती है। उसके ऊपर आता है लगभग पचास किलोमीटर की हाइट तक आता है स्ट्रेटोस्फीयर। स्ट्रेटोस्फीयर के अंदर में ही ओजोन लेयर जो है वो लगभग पच्चीस से तीस किलोमीटर वाली जब जो हाइट वाली जो रेंज है ना, उसमें आपको जो मिल जाएगा ओजोन लेयर। ओजोन का फॉर्मूला ओ थ्री होता है। क्या करता है ओजोन? तो ओजोन हमें अल्ट्रा वायलेट रे से बचाता है, जो सूर्य की जो सूर्य की हार्मफुल हानिकारक जो पराबैंगनी किरण जो है, जो यूवी रेज जो है, उनसे हमें बचाता है। कौन? ओजोन। बहुत जरूरी है, ठीक है। नेक्स्ट देख लो। अच्छा next, dash is no longer considered as a planet within earth solar system. तो हमारे अर्थ के सोलर सिस्टम में से हमने बेचारे प्लूटो को निकाल दिया है ना, बहुत बुरा मान गया होगा। दो हज़ार छह में, दो हज़ार छह में हम लोग उससे पहले इसको प्लेनेट मानते थे, अब उसको प्लेनेट के कैटेगरी से निकाल दिया है। अब हम लोग इसको बोलते हैं क्या? ड्राफ्ट प्लेनेट, बौना प्लेनेट, या फिर क्षुद्र ग्रह, हिंदी में क्षुद्र ग्रह बोलेंगे, बौना बोलेंगे, या ड्राफ्ट प्लेनेट, बौना, नाटा, ठीक है। प्लूटो दो हज़ार छह में निकाल दिया। अच्छा, वो जो ईयर मैं बोल रहा हूँ ना कि दो हज़ार छह, दो हज़ार छह, ये भी ssc chsl में पूछा गया, ठीक है। तो ssc chsl में ये भी पूछा जा सकता है कि बताओ कि प्लूटो में, प्लूटो को कौन से ईयर में निकाला, ठीक है। Which are the biodiversity hotspot in India? तो इंडिया में बायोडाइवर्सिटी हॉटस्पॉट इनमें से कौन कौन सी है? देखो बायोडाइवर्सिटी हॉटस्पॉट क्या होता है, ठीक है। देखो हमारे पूरे दुनिया में कुछ ऐसे एरिया है, कुछ ऐसे क्षेत्र है जहां पे जो जैव विविधता, जो जैव विविधता जो है, जो बायोडाइवर्सिटी जो है, ये बहुत ज्यादा है। तो बहुत ही ज्यादा बायोडाइवर्सिटी, बहुत ही ज्यादा जैव विविधता जो है वो आपको मिलेगा। तो वो हम देखेंगे कहां पे मिलेगा आपको, तो वो मिलेगा आपको कुछ खास क्षेत्रों में। तो उनमें से वेस्टर्न घाट एक है, नॉर्थ ईस्ट इंडिया एक है और सुंदरलैंड भी है। तो ये तीनों ही आंसर हो जाएंगे, A B and C, A B and C. Next देख लो, Which type of biome is located in Eastern North America and Western America, West Europe and North East Asia, uh, North East Asia? तो इनमें से कौन सा वाला जो आपको बायोम मिलेगा इन सब क्षेत्रों में, तो आपको डेसिडियस फॉरेस्ट मिलेगा, है ना। डेसिडियस फॉरेस्ट हमारे कंट्री में भी सबसे ज्यादा फॉरेस्ट डेसिडियस वाला ही है, ठीक है, जो पर्णपाती जो वृक्ष जो वन जो होती है। Which of the following mountain was formed when molten rock from depth of the earth rose from the earth crust to pile of its own? देखो हमारे अर्थ के अंदर से काफी सारा गरम गरम मैग्मा, जो पिघला हुआ चट्टान, पिघला हुआ रॉक, मोल्टन रॉक निकलता है और फाइनली वो जमा होके क्या बनाता है, एक तरह की पहाड़ बनाती है ना, एक तरह का पहाड़ बनाता है ये जमा हो होके। तो इससे किस तरीके का रॉक बनता है, माउंटेन बनता है, तो वॉल्केनो बनता है इससे। तो किलिमंजारो एक वॉल्केनो है ना, किलिमंजारो, किलिमंजारो अफ्रीका की सबसे ऊंची चोटी है।
ठीक है, अफ्रीका की सबसे ऊंची चोटी है ये। Next, dash zone is generally defined as an environment with moderate rainfall throughout the year or the part of the year with a sapro, uh, sporadic, dry, mild and hot summer and cool to cold winter. Basically ये पूछ रहा है कि एक ऐसा एरिया हमारी दुनिया में है जहां पे रेनफॉल बहुत ज्यादा नहीं होती है, ठीक ठाक होती है, मॉडरेट होती है, टेम्परेचर भी बहुत ज्यादा हाई नहीं, बहुत ज्यादा कम नहीं, तो वो कौन सा एरिया है? तो वो है टेम्परेट एरिया। कौन सा? Temperate area. तो देख लो, आपको पता है कि इक्वेटर, इक्वेटर जो है ऐसे पास होता है। अब इक्वेटर तो जीरो डिग्री वाली लाइन होती है ना, अब उससे नीचे आपको पता है एक और लाइन पास होती है जिसको क्या होता है ट्वेंटी थ्री एंड हाफ। और ऊपर में भी जो है आप देखोगे ट्वेंटी थ्री एंड हाफ वाली ज्यादा ऊंचा हो गया, ठीक है, थोड़ा सा नीचे होगा ये, हाँ, तो यहाँ पे ऐसे कुछ ऐसे, ठीक है, तो ट्वेंटी थ्री एंड हाफ वाली लाइन पास होती है ऊपर में भी। तो ट्वेंटी थ्री एंड हाफ से लेकर के ये सब जो एरिया जो देख रहे हो ना, ठीक है, और फिर अच्छा मैं दोबारा मैं ड्रॉ करता हूँ एक सेकंड, हाँ, तो मैं एक रफ डायग्राम ड्रॉ कर रहा हूँ, ठीक है। तो ये आपकी जीरो वाली हो गई, ये आपकी हो गई ट्वेंटी थ्री एंड हाफ वाली, नीचे में भी हो गई ट्वेंटी थ्री एंड हाफ वाली, ठीक है, उसके ऊपर सिक्सटी सिक्स एंड हाफ वाली हो गई, नीचे में भी सिक्सटी सिक्स एंड हाफ वाली हो गई। तो ये ट्वेंटी थ्री से बीच में और सिक्सटी सिक्स के बीच में, ट्वेंटी थ्री हाफ सिक्सटी सिक्स हाफ के बीच वाला जो ये एरिया जो है ना, इसको बोलते हैं टेम्परेट जोन, टेम्परेट जोन, ठीक है, समझ में आया? नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। Which of the following mountain is formed as a result of compression of tectonic plate leading to formation of large fold structure on the earth crust? तो इनमें से कौन सा माउंटेन जो है जो कि टेक्टोनिक प्लेट के टकराने से बना है? तो वो है यूराल माउंटेन। आपको मैंने बताया यूराल क्या करता है, एशिया और यूरोप को अलग करने का काम करता है यूराल माउंटेन, यूराल पर्वत जो है। बाकी जो ये देख रहे हो जैसे माउंट किलिमंजारो, ये तो आपके वॉल्केनो वाले माउंटेन हो गए, वॉल्केनो हो गए, ठीक है। और वॉसगेस जो है या हर्ज जो है ये ब्लॉक माउंटेन है। कैसे माउंटेन है? ये ब्लॉक माउंटेन है, ठीक है। इंडिया में ब्लॉक माउंटेन का कोई एग्जांपल है क्या? तो हाँ, आपकी जो विंध्य सतपुड़ा जो है ये ब्लॉक माउंटेन है, ठीक है। नो नेक्स्ट देख लो, what type of rock were once igneous और sedimentary but have metamorphosed as a result of intense heat और pressure within the earth crust. होता क्या है, जो इग्निशियस या सेडिमेंट्री जो रॉक जो है ना, इस पे बहुत ज्यादा हीट जब मिलता है इनको, जब बहुत ज्यादा प्रेशर मिलता है तो ये बदल जाते हैं और इसको हम लोग बोलते हैं मेटामॉर्फिक रॉक। तो बताओ इनमें से कौन सा है मेटामॉर्फिक रॉक? देखो ग्रेनाइट जो है ये तो इग्निशियस वाला रॉक है, बेसाल्ट भी इग्निशियस वाला रॉक है, सैंडस्टोन जो है ये सेडिमेंट्री रॉक है, क्वार्ट्ज वाला जो है ये है मेटामॉर्फिक रॉक, क्वार्ट्ज जो है वो मेटामॉर्फिक रॉक है, ठीक है। इनफैक्ट सैंडस्टोन ही बदल जाता है, जब सैंडस्टोन जो ही वही बदल जाता है किसमें, क्वार्ट्ज में, ठीक है।
लेक बैकाल वर्ल्ड की लार्जेस्ट फ्रेश वाटर लेक अगर वॉल्यूम के हिसाब से बात करें, ठीक है, तो ये डीपेस्ट लेक भी है वर्ल्ड की, कहां है? तो ये है रशिया में, ठीक है, ये कहां है? रशिया में। देखो वर्ल्ड का लार्जेस्ट फ्रेश वाटर लेक, लेकिन वॉल्यूम के हिसाब से, अगर सरफेस के हिसाब से मैं पूछूं तो वो होगा लेक सुपीरियर जो कि अमेरिका में है। अगर मैं सरफेस एरिया के हिसाब से पूछूं fresh water, world largest fresh water lake by surface area, तो वो होगा लेक सुपीरियर जो कि आपकी अमेरिका में है। Now what type of forest are found in the north and south of equator between 40 and 60 degree? तो इक्वेटर के ऊपर और नीचे 40 से 60 के बीच में किस तरीके का आपको रेनफॉल मिलेगा, जहां बारिश 500 से पंद्रह से 1500 सेंटीमीटर के आसपास होती है, तो आपको टेम्परेट डिसीडियस फॉरेस्ट मिलेंगे, आपको टेम्परेट डिसीडियस फॉरेस्ट। तो हमने देखो क्या करा, तो हमने देखो क्या करा, तो हमने आपके जो भी यहाँ पे क्वेश्चन जो आपने देखे उन सभी क्वेश्चंस जो आपके ssc chsl, आपके ssc chsl 2021 में जो नोटिफिकेशन आई थी एंड 22 में जो एग्जाम्स वगैरह जो हुए हैं, ठीक है, उनका world geography से रिलेटेड pyq हमने देख लिया है, है ना, world geography से रिलेटेड pyq देख लिया है। कहीं पे कोई भी डाउट हो तो डायरेक्टली आप मुझसे जुड़ के बात कर सकते हो, ठीक है, मैं बिल्कुल आपको गाइड करूंगा, हेल्प करूंगा। इसके बाद मैं कुछ और दूसरे एग्जाम्स का, कुछ और दूसरे जो पेपर्स जो है उन सबका भी वीडियोस लेके मैं आने वाला हूं। Thank you.